हे बच्चों, मेरा नाम है Shipra Tiwari and welcome back to your favourite channel Magnet Brains। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने transport in plants पढ़ लिया था। बहुत सारे बच्चों की ये रिक्वेस्ट थी कि मॉर्फोलॉजी ऑफ प्लांट शुरू किया जाए। बेटा इसके तीन चैप्टर अपन लोग कर ले फटाफट से, फटाफट से यूं खत्म होगा, यूं यूं चुटकियों में खत्म कर लेते हैं। उसके बाद then will move to the morphology and anatomy of plant. ठीक है, तो परेशान नहीं होना। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मॉर्फोलॉजी पहले करवाओ, मैं करवा दूंगी, टेंशन ना लो बिल्कुल। तो मैं सारा पढ़ाने के लिए आई हूँ, सारा पढ़ाऊंगी मैं, तो तुम चिंता बिल्कुल नहीं करो, पढ़ा दूंगी मैं तुम्हें। पर आज हम क्या पढ़ने वाले हैं वो हम देखते हैं। देखो, transport in plants के बारे में लास्ट क्लास में मैंने तुम्हें बहुत अच्छे से समझा दिया था। ठीक है, इसमें मैंने तुम्हें समझा दिया था कि कुछ भी हो, जैसे इंसान को हर जगह न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है, वैसे प्लांट्स भी एक जीती जागती चीज है, चीज नहीं, एक जीता जागता पेड़ है जिसको हर चीज की जरूरत पड़ती है। There are different means of transportation जिससे हम अलग अलग चीजों को ट्रांसपोर्ट करते हैं। If we are talking about the food, we can transport the food from the phloem, and if we are talking about the water, then we'll move the water from the xylem. ठीक है, तो हमको ये समझ में आ गया। पर ये जरूरी नहीं कि सिर्फ फूड और वाटर ट्रांसपोर्ट करना है, हमें मिनरल एंड हार्मोन्स भी ट्रांसपोर्ट करना है by the different means of methods. तो इस चैप्टर का सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी ओवरव्यू। ओवरव्यू हालांकि हमने सॉल्व कर लिया था, पर एक बार और थोड़ा सा बताती हूँ कि हमको करना क्या क्या है। देखो, Means of Transport में हमको क्या क्या करना है। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन पढ़ रहे हैं, अरे यार क्योंकि हम ट्रांसपोर्टेशन पढ़ रहे हैं इसलिए ट्रांसपोर्टेशन में हमें क्या क्या करना है वो एक बार देख लीजिए। ठीक है, सबसे पहले हम करेंगे ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस द मेम्ब्रेन। ठीक है, हम क्या करेंगे, transportation across the membrane. Done. कोई भी मॉलिक्यूल एक सेल से दूसरे सेल में कैसे जाता है, अक्रॉस मेम्ब्रेन। ठीक है, मतलब एक सेल की मेम्ब्रेन को चीरता हुआ दूसरे सेल में कैसे जाएगा तुम। ठीक है, तो transportation across the membrane. Transportation across the membrane किसके बीच में होता है बोलेंगे, बताएंगे। ये होता है सेल से सेल के बीच में। किससे किसके बीच में बच्चों, ये होता है सेल से सेल के बीच में। डन। तो इसे हम Short Distance ट्रांसपोर्ट भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं हम इसे, Short Distance ट्रांसपोर्ट। डन। इसे हम Short Distance ट्रांसपोर्ट भी कह सकते हैं। नाउ हम बात करेंगे किसकी, नाउ हम बात करेंगे दूसरी चीज की जिसका नाम होता है प्लांट वाटर रिलेशन। ठीक है, जैसे कि एक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में क्या रिलेशन है, वैसे ही प्लांट का वाटर से क्या रिलेशन है वो जानेंगे, ठीक है। थर्ड में we need to talk about the long distance transportation, ठीक है, हमें जानना है लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। तो इस Chapter में हम इन तीन चीजों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। Transportation across the membrane, how we can transport the thing from the one cell to the another cell, ठीक है। What is the relationship between the plant and water, and if we are going to establish a relationship between the plant and water, we easily transported the water from the tip of the root to the to the flower, ठीक है। ये कहानी समझ में आ गई कि ये तीनों चीजों के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आज का हमारा कंसर्न टॉपिक क्या है? ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस द मेम्ब्रेन, ठीक है। शुरू करें हम लोग इस टॉपिक के बारे में। Let's start with the transportation across the membrane. शुरू करती हूं मैं, देखिए क्या कहानी है। ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस मेम्ब्रेन, ठीक है, डन। ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस मेम्ब्रेन। अब हम किसी भी चीज को देखो, ध्यान से समझो, सपोज that ये एक सेल है, ठीक है, और ये इस सेल की सेल वॉल है, ठीक है। अब मुझे इसे दूसरे सेल पे ट्रांसपोर्ट करना है कोई मटेरियल, ठीक है, ओके। सपोज that यहां पर ये कोई मटेरियल है और मैं चाहती हूं कि वो इस सेल पे आ जाए, ठीक है। तो this is the cell wall, this is the cell wall, और सेल वॉल से ट्रांसपोर्ट करने में कोई बहुत बड़ा वो नहीं है। This is the cell membrane, ठीक है। तो सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन से आपको चीजों को ट्रांसपोर्ट करना है। तो सेल वॉल से हम ट्रांसपोर्टेशन नहीं पढ़ेंगे, we are only talking about the cell membrane से ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। ये क्या है आपका सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, this is the cell membrane, ठीक। तो सेल मेम्ब्रेन से ट्रांसपोर्टेशन पढ़ेंगे। सेल वॉल को क्या है, क्रॉस कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। तो मेन गेट से आपके घर पे कोई भी ट्रांसपोर्ट करके अंदर आ सकता है, पर दरवाजे से वही एंट्री करेगा जो कैमरे में हम देख लेंगे कि भाई हमारा दोस्त है कि दुश्मन है, दुश्मन थोड़ी अंदर आ सकता है, ठीक है। तो हमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ट्रांसपोर्टेशन पढ़ना है, ठीक है। अब मैं बात करूंगी कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन है ये कितने प्रकार का हो सकता है, हम मेम्ब्रेन से कितने प्रकार का ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं। शुरू करें, हम किसी भी दो सेल की मेम्ब्रेन से कितने प्रकार का ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर मेरे मेरे घर पे सपोज that कि मेरी कोई फ्रेंड आई जिसका नाम था, जिसका नाम क्या रख दूं मैं, जिसका नाम था लवीना, ठीक है। सपोज that कि मेरे घर पे कोई मेरी फ्रेंड आई जिसका नाम था लवीना। अब ये लवीना नाम की जो मेरी फ्रेंड है ये दो तरीके से आ सकती है। कैसे? या तो वो सीधे सीधे आ जाए, ठीक है, आज उसका मन है कि मेरे साथ वो बैठ के समोसे खाएगी तो वो मेरे घर में यूं ही आ जाएगी। पर आज उसका मन नहीं है, आज उसका मन नहीं है तो उसको धक्का मार मार के भेजा जाए। लवीना आएगी तो जरूर, या तो वो अपनी मर्जी से आ जाए या तो उसे धक्का मार मार के भेजा जाए। तो basically there are two means of transportation बच्चों। एक होता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट, डन। एक होता है मेरे प्यारे बच्चों एक्टिव ट्रांसपोर्ट, दूसरा होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। एक होता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट और दूसरा होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट। अब डिपेंड करता है कि लवीना को कौन से मेथड से घर के मेरे अंदर आना है समोसे खाने के लिए। समोसे तो वो खा के ही रहेगी, चाहे वो किसी भी मेथड से अंदर आए, ठीक है। अब पैसिव ट्रांसपोर्ट, ये कलर विजिबल नहीं है, रेड से लिख देती हूँ। यार ये ना कलर का कुछ कम ऑप्शन है इसमें, क्यों, तुम्हें क्या लगता है? ये कलर लेती हूँ, ठीक है। अब पैसिव ट्रांसपोर्ट है, अब पैसिव ट्रांसपोर्ट जो है वो कितने टाइप के हो सकते हैं वो आप देखिए। पैसिव ट्रांसपोर्ट का पहला है डिफ्यूजन, लवीना अपने आप ही आ जाए, ठीक है। दूसरा है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है, ओके। और तीसरा मेथड क्या है बच्चों? तीसरा मेथड है हमारे पास साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग, ठीक है। क्या है? साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग, ठीक। साई, अरे यार ये भी कलर विजिबल नहीं है यार, ठीक। तीसरा है साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग, ठीक है। अब अगर आप पैसिव ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो यहां पर कोई एनर्जी नहीं लगेगी, ठीक है। अगर आप पैसिव ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो यहां पर कोई एनर्जी नहीं लगेगी, पर अगर आप एक्टिव ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो you need to expend energy, ठीक है। अगर आप एक्टिव ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो you need to expend energy. अब आप एक्टिव ट्रांसपोर्ट दो तरीके से शो कर सकते हो, वो मैं बाद में बताऊंगी। So basically what you have to learn, आपको ये सीखना है कि transportation across the membrane between the two cell. अगर आपको दो सेल के बीच में चीजों को ट्रांसपोर्ट करना है तो आप कौन-कौन से मेथड अप्लाई कर सकते हैं। पहला जो मेथड आप अप्लाई करेंगे वो है एक्टिव ट्रांसपोर्ट। दूसरा आप मेथड अप्लाई करेंगे पैसिव ट्रांसपोर्ट। नॉर्मली बहुत सारी चीजें पैसिव ट्रांसपोर्ट से यूं ही अपने आप ऐसे ही चली जाती हैं। इसके तीन मेथड है, डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन और साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। यहां पर अपने आप जब चले जाओगे तो आपको कोई भी एनर्जी एक्सपेंड नहीं करनी पड़ेगी। पर if we are talking about the active transport, you need to expend some energy बच्चों, आपको धक्का मारना पड़ेगा, चल जा चल जा उधर। अगर आपको कहीं पर एनर्जी एक्सपेंड करनी पड़ेगी तो एनर्जी एक्सपेंड करनी पड़ेगी, इसे आप कहते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। डन, आ जाओ। सो आप समझ गए कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या डील करने वाले हैं ना, ये समझ गए आप। चलो देखो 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 देखो, सो ट्रांसपोर्टेशन बेसिकली दो प्रकार का होगा, एक होगा Short Distance, एक होगा लॉन्ग डिस्टेंस, ठीक है। Short Distance ट्रांसपोर्टेशन मतलब ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस द मेम्ब्रेन, मतलब सेल टू सेल, और लॉन्ग डिस्टेंस मतलब root to leaves and leaves to root, बहुत लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा। डन। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन जो है, Short Distance ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन कितने प्रकार का हो सकता है? Short Distance ट्रांसपोर्टेशन दो प्रकार का हो सकता है, जैसे कि मैंने ये स्लाइड में बताया कि वन, टू एंड थ्री, ठीक है। एक्चुअली थ्री की कैटेगरी ही अलग है, ये थ्री को हम अलग भी लिख सकते हैं, पर ये दोनों कैसे होते हैं? ये होते हैं पैसिव। कैसे होते हैं ये? पैसिव टाइप ऑफ ट्रांसपोर्टेशन होते हैं, इसमें कोई एनर्जी खर्च करने की जरूरत नहीं है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट में you need to expend some energy, बिना एनर्जी के, बिना लात मारे ये नहीं जाते, ठीक है। तो ये होते हैं Short Distance ट्रांसपोर्टेशन। तो आज की कहानी जो मुझे समझानी है वो है Short Distance ट्रांसपोर्टेशन। अब हम एक एक करके, एक एक करके एक एक मेथड के बारे में डील करेंगे, पर हमें ये पता है कि Short Distance ट्रांसपोर्टेशन में हमें सेल टू सेल मूवमेंट करवाना है, ठीक है। हमें किसी भी चीज का सेल टू सेल मूवमेंट करवाना है बच्चों, ठीक है। And if you want to move a substance from cell to cell, then आपको बहुत ज्यादा कोई जाइलम फ्लोएम की जरूरत नहीं है बच्चों, सिंपल सिंपल चीजें इस्तेमाल करो, ठीक है। छोटे छोटे स्टेप्स लोगे तो तुम्हारा काम बनता जाएगा। चलो, सो Short Distance ट्रांसपोर्टेशन जो है वो बेसिकली, अ, कितने प्रकार का होता है ये समझ गए। नाउ एनसीईआरटी के हेडिंग के अकॉर्डिंग ये जो हेडिंग दी गई है, आज हम सबसे पहला टॉपिक डील करने वाले हैं इस, अ, मैंने आपको बताया कि इस पूरे Chapter का वो है, अ, transportation across the cell membrane, ठीक है। तो मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तीन होते हैं, diffusion, facilitated diffusion and active transport. Done. अब ये कहानी जो मुझे समझानी है वो मैं आपको बाद में समझाऊंगी, पर पहले मैं कुछ चीजें आपको बताऊंगी जो मुझे बतानी है, ठीक है। देखो ध्यान से देखो बच्चों, क्या बोलूं मैं, मैं क्या बोल रही हूँ। ये है लिपिड का एक हेड, ठीक है। Plasma membrane is made up of lipid and protein, ठीक है। Plasma membrane is made up of, कितना गंदा बनाया मैंने, क्यों, है ना। Plasma membrane is made up of lipid and protein, isn't it? हम लोगों ने प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर पढ़ रखा है कि नहीं पढ़ रखा है, कि भूल गए सारा, ठीक है। ये है आपका, this is, this whole structure is called as lipid. ये कैसा स्ट्रक्चर है? Lipid. What we are talking about बच्चों, अभी हम पढ़ के आ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस द मेम्ब्रेन। कोई भी चीज एक सेल मेम्ब्रेन से ट्रेवल करती हुई दूसरी सेल मेम्ब्रेन में कैसे जाएगी, ठीक है। सो, आपको पता है कि the plasma membrane is made up of lipoprotein. अभी मैंने एक लिपिड का स्ट्रक्चर बनाया है, this is the head of the lipid, ठीक है, जो कि होता है हाइड्रोफिलिक। कैसा होता है मेरे प्यारे बच्चों? हाइड्रोफिलिक। डन।
और ये जो पोर्शन है ये टेल पोर्शन कहलाता है, ये होता है लिपोफिलिक, ठीक है। ओके, मैं आदमी हूं और आदमी से ही प्यार करता हूं, ठीक है। तो ये लिपिड है और लिपिड से ही प्यार करता है, पर इसकी जो मुंडी है, मुंडी घूम जाती है, इसका दिमाग खराब हो जाता है। तो हेड किससे प्यार करता है? पानी से प्यार करता है। डन। तो ऐसे अब आप क्या देख रहे हो, अब आप क्या देख रहे हो, हैं, क्या देख रहे हो आप? ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें दो नेचर होता है, ठीक है, हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक, पढ़ाया आपने, पढ़ाया ना आपने। जब दो नेचर हो तो ऐसे मॉलिक्यूल्स को हम क्या कहते हैं? एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल। क्या कहते हैं हम लोग इसको? एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल, ठीक है, एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल। इसका बेहतरीन एग्जाम्पल होता है बाइल सॉल्ट्स। क्या होता है इसका बेहतरीन एग्जाम्पल? बाइल सॉल्ट्स, ठीक है। बाइल सॉल्ट्स में आपने देखा होगा कि मिसल्स बनते हैं। Micelles is nothing, it is a lipoprotein, ठीक है, जिसमें हेड जो होता है, मिसल्स क्या होते हैं, जो फैट को तोड़कर बनाते हैं ना, बाइल सॉल्ट जो होते हैं, जब वो फैट को टुकड़ों में तोड़ देते हैं तो वो एक राउंड स्ट्रक्चर बना देते हैं, जिसे आप मिसल कहते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ाया मैंने आपको। तो लिपिड जो होते हैं इसमें दोनों नेचर होता है, हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक या हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफोबिक। ये जो टेल होती है ये लिपोफिलिक होती है पर होती हाइड्रोफोबिक है, मतलब इसका पैर जो है वो पानी से नफरत करता है पर इसका जो हेड है वो पानी से प्यार करता है। डन, ये कहानी आपको क्लियर हो गई। ये कहानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में हम ऑलरेडी डील कर चुके हैं, इसलिए मैं बहुत डिटेल से नहीं जाऊंगी। अब ध्यान से देखना, ये कहानी सबको क्लियर हो गई। अच्छा, अब मान लो यहीं पे छोटा सा बना देती हूँ, मान लो कि ये मैं एक बना रही हूँ, क्या ये है एक molecule, lipid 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 lipid. ध्यान से देखते जाना है ना, ये लिपिड बायलेयर बना रही हूं मैं, ध्यान से सब लोग देखेंगे, जो नहीं देखेगा तो फिर मेरी जिम्मेदारी नहीं है बाबा, है ना। तो लिपिड मॉलिक्यूल बना लो जरा सा, है ना, ऐसे बना लो फटाफट से, है ना। ओके, बना लिया अपन ने। अब आप ध्यान से समझना, ये जो पैर है ना ये पानी से नफरत करता है, इसको पसंद ही नहीं कि इसके पैर पे इसके पैर जो है वो पानी में डूबे। They hate Pushpa, I hate tears. वैसे ही लिपिड का जो टेल होता है वो पानी से नफरत करता है। डन। अब पानी कैसा होता है, ध्यान से देखना, पानी कैसा होता है, वाटर कैसा मॉलिक्यूल है, water is a polar molecule, ठीक है, पोलर सॉल्वेंट होता है, ठीक है। अब ये पोलर चीजों को अंदर नहीं जाने देते, जाने देंगे थोड़ा बहुत जाने देंगे पर बहुत ज्यादा चीजों को अंदर नहीं जाने देंगे। सपोज that कि ये क्या है, सेल का lumen, this is the lumen of the cell, ठीक है, and this is the cell membrane, this is what, this is your cell membrane, ठीक है। तो ये पानी को अंदर जाने देंगे पर बहुत ज्यादा नहीं, क्योंकि ये पानी से नफरत करता है, ठीक है। तो ये नॉन पोलर चीजों को आसानी से अंदर जाने देते हैं, ठीक है। ये कहानी सबको क्लियर हो गई कि हमको क्या पढ़ना है, हमको पढ़ना है the transportation across the membrane, ठीक है। अब अगर हमें ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस द मेम्ब्रेन पढ़ना है तो we should know about the structure of plasma membrane. मैंने आपको ऑलरेडी प्लाज्मा मेम्ब्रेन का पूरा लेक्चर पढ़ा दिया है, ये तो मैंने सब आपको ओवरव्यू बताया। इतनी कहानी आपको अभी तक क्लियर हो गई क्या बच्चों? तो अब शुरू करते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कैसे ट्रांसपोर्ट करोगे।
चलो देखो ध्यान से देखना है ना, पहले कुछ चीजें तुमको बता देती हूँ। देखो सबसे पहला means of transport what we have to deal, हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है डिफ्यूजन। क्या पढ़ना है हमें? डिफ्यूजन के बारे में पढ़ना है, ठीक है। नाउ डिफ्यूजन क्या होता है बताइए मुझे, what is the diffusion, what do you mean by diffusion? Diffusion is the movement of, movement of particles, movement of particles from higher, अच्छा मैं थोड़ा थोड़ा लिखूंगी क्योंकि मैं इसके नोट्स लेके आई हूं, higher to lower concentration. Done. So diffusion क्या होता है, जब आप सपोज that, सपोज that, थोड़ा सपोज करवा लूं तुम्हें मैं, है ना, सपोज that कि यहां पर एक मेरे पास कोई बीकर रखा हुआ है और यहां पर इस बीकर के बीच में है दीवार और यहां पर, यहां पर, यहां पर कोई गैस भरी हुई है, ओके, ये दिखेगा नहीं, ओके, तो यहां पर कोई गैस भरी हुई है, ठीक है, गैस भरी हुई है, ठीक है, ये गैस भरी हुई है। अब यहां पर इस गैस के मॉलिक्यूल हैं कितने, सपोज that यहां पर 100 मॉलिक्यूल हैं गैस के, ठीक है, और यहां पर सिर्फ और सिर्फ 5 मॉलिक्यूल्स हैं गैस के, ठीक है, O2 लिख लेती हूँ ऑक्सीजन के। तो अब आप मुझे बताइए कि ऑक्सीजन का मूवमेंट कहां से कहां की ओर होगा? अरे सोचो ना, कहां से कहां की ओर होगा, कहां से कहां की ओर होगा? ऑब्वियसली कहां से कहां की ओर होगा, हायर टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन। तो कहां से कहां की ओर हो रहा है, higher to lower concentration, isn't it? तो जब आप, ऐसा ही होता है जैसे मान लो कि आपके घर पर टा-, पानी की टंकी है, अब पानी की टंकी में जैसे मान लो दो पानी की टंकी हमने, हमने एक जैसे समझ, सोचो हम पानी की चोरी कर रहे हैं, तो हमारे पास एक 50 लीटर की टंकी है और हमने सोचा कि हम अपने एक टंकी ले आते हैं और इसको भी भर लेंगे, ठीक है, तो पानी ज़्यादा 100 लीटर स्टोर कर लेंगे। तो क्या करा अपन ने, जैसे नल चलने लगा तो हमने उस टंकी में पानी भरा और हमने उसको जोड़ दिया किससे, दूसरी वाली टंकी से जो खाली थी। तो पानी कहाँ से कहाँ की ओर मूव करेगा, ज़्यादा वाली टंकी से कम वाली टंकी तक। कब तक मूव करता रहेगा, जब तक दोनों की टंकियों का पानी बराबर ना हो जाए, ठीक है। So diffusion is nothing, is the movement of particle from the higher concentration to the lower concentration. Done. अब ये ध्यान देना है कि ये जो आपका कहानी है, ये जो आपका वो है, अ, डिफ्यूजन है, ये कहाँ कहाँ हो सकता है। डिफ्यूजन जो है वो, डिफ्यूजन जो है वो कहाँ कहाँ हो सकता है? डिफ्यूजन जो है ये हो सकता है सबसे ज्यादा गैसेस में। गैसेस जो होती हैं ये सबसे बेहतरीन डिफ्यूजन शो करती हैं, ठीक है। गैसेस का जी बड़ा होगा, ठीक है, तो गैसेस जो होती हैं वो सबसे ज्यादा डिफ्यूजन किसमें किसमें होता है? डिफ्यूजन होता है गैसेस में और लिक्विड में। ठीक है, अब आप वर्ड बोले सॉलिड में डिफ्यूजन नहीं होता क्या, वो समझा रही हूं मैं अभी। ठीक है, मैक्सिमम डिफ्यूजन किसमें होता है? गैसेस में। गैसेस के डिफ्यूजन का एग्जाम्पल बताइए। What is the example of gases diffusion? Oxygen and CO2 का मूवमेंट। ठीक है, ऑक्सीजन एंड CO2 का movement is the gases movement. बच्चों जब हम सांस लेते हैं तो हम क्या ले रहे हैं? ऑक्सीजन अंदर ले रहे हैं, और इस ऑक्सीजन को हम कहाँ मिलाते हैं? इस ऑक्सीजन को हम जो है ऑक्सीजन जो है, अ, आरबीसी को दे देते हैं, क्योंकि आरबीसी के पास ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम है। तो ऑक्सीजन का मूवमेंट कहाँ से कहाँ की ओर हो रहा है? फेफड़े से ब्लड की ओर, क्योंकि ब्लड में ऑक्सीजन का टेंशन क्या है, ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, कम। तो we need to move the oxygen from your lungs to your blood because of the concentration gradient. ठीक है, सो यहाँ पर मूवमेंट क्या हो रहा है? Along with the concentration gradient. ये एक एनसीईआरटी टर्म कहती है, अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। ये कहानी समझिएगा मेरी बात को क्या बोल रही हूँ। सपोज that कि हम एक नदी में बहे जा रहे हैं, ठीक है, अब नदी में बहे जा रहे हैं तो नदी का बहाव जहाँ होगा वहीं पर तुम जाओगे ना, क्योंकि पानी का मूवमेंट कहाँ से कहाँ की ओर हो रहा है? हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर, तो तुम भी वहीं ब-, बहे जा रहे हो, तो तुम्हारा बहाव कहाँ की ओर है? Along with the concentration gradient. अगर तुम अपोजिट अपने आप को बचाने के लिए तैर रहे होते तुम नदी में, तो तुम होते opposite the concentration, opposite of the concentration gradient. Done. तो अगर तुम वहीं बहे जा रहे हो जहाँ नदी का बहाव है, तो तुम along with the concentration gradient हो। तो अगर आप हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर गैसेस या वाटर को मूव या सॉल्वेंट को या पानी को या लिक्विड को मूव करते हो, तो this is called as diffusion. Diffusion always occurs in the direction of concentration gradient. Opposite आप नहीं चलोगे। डन, ये कहानी क्लियर हो गई आपको। नाउ ये सॉलिड, लिक्विड और गैस, सॉलिड में कहीं कहीं पे लिखा है कि सॉलिड में होता है, सॉलिड में डिफ्यूजन बड़ा ही मुश्किल है, ठीक है, होता तो उनमें है पर बहुत ही मुश्किल है। आपकी एनसीईआरटी ये कहती है कि सॉलिड सरफेस पे डिफ्यूजन हो पाना आसान होता, मतलब सॉलिड सरफेस पे डिफ्यूजन कर सकते हैं, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सॉलिड में डिफ्यूजन नहीं होता, सॉलिड में भी डिफ्यूजन होता है। जैसे कि अगर आप किसी बीकर में पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल पानी में रख दें तो पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल घुल जाते हैं पानी में। एक कोने पर जहाँ पर तुमने पोटेशियम परमैंगनेट रखा है वहाँ पर पोटेशियम परमैंगनेट का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होता है, इसलिए पोटेशियम परमैंगनेट पानी में घुलकर लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर पूरे पानी में मूव कर जाता है। This is the diffusion into the solid. पर आपकी एनसीईआरटी ये कहती है कि सॉलिड सरफेस पर डिफ्यूजन होता है। डन।
अब दूसरी बात कि हम बात करें गैसेस में डिफ्यूजन, गैसेस का डिफ्यूजन तो मैंने आपको बताया कि जब आप सांस लेते हो, इसी तरीके से आपके सेल में भी होता है। सेल में भी तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से भी मैं डिफ्यूजन बता रही हूँ, पर गैसेस का क्या होता है कि जब आप सांस लेते हो तो आपके लंग्स में ऑक्सीजन भरी पड़ी है, उस भरी हुई ऑक्सीजन को you need to transport into the blood, and blood में उस समय पर कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा है, इसलिए ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड को किसको देना है, लंग्स। तो ये कहानी है कि जिधर पे ज्यादा, अ, मुझे लगेगा कि जहां जहां लड़ाई होने वाली और जहां पर ज्यादा गुंडे हैं तो मैं उस जगह पे चली जाऊंगी ताकि जो है मैं बैलेंस कर सकूं। तो so this is the diffusion. हमेशा लड़ाई में उसी जगह पर झुकना चाहिए जहां पर बचाव होने के साथ जो है, अ, क्या कहते हैं, संभावनाएं ज्यादा हों, ठीक है। So diffusion is nothing, it is the movement of particle from the higher to the lower concentration until we reach, reach the equilibrium. Done. जैसे कि अगर मान लीजिए कि, अ, मैंने, अ, भगवान के सामने अगरबत्ती लगाई, अब भगवान के सामने जब अपन अगरबत्ती लगाते हैं तो उस समय पर सिर्फ हमें स्मेल आ रही होती है बढ़िया बेहतरीन एक नंबर अगरबत्ती की, और थोड़ी देर के बाद पूरा घर बोलता है वाह क्या अगरबत्ती लगाई है। तो what is this, this is the diffusion, ठीक है। ये क्या हो रहा है, ये धुएं का डिफ्यूजन हो रहा है, गैसेस का डिफ्यूजन हो रहा है। डन। लिक्विड का डिफ्यूजन कैसा होता है, ये तो लिक्विड का डिफ्यूजन है ना, पानी का मूवमेंट इज लिक्विड का डिफ्यूजन। डन। परफ्यूम जो आप लगाते हैं गैसेस का डिफ्यूजन होता है। जब कमरे में घुसता है तो बोलते हैं वाह यार क्या परफ्यूम लगा के आए हो, थोड़ी देर के बाद परफ्यूम भी गायब हो जाता है क्योंकि एनवायरनमेंट बहुत बड़ा है और इक्विलिब्रियम में आने में इतने मॉलिक्यूल तुम लगा के नहीं आए हो कि इक्विलिब्रियम अचीव कर लो, तो थोड़ी देर बाद डिओड्रेंट उड़ जाता है, ठीक है, पर आसपास वालों को जो है खुशबू आती रहती है। डन। सो एक ये आपको समझ में आ गया कि किसमें किसमें होता है डिफ्यूजन, होता क्या है। डन, इसमें कोई परेशानी तो नहीं ना। अब आपको मैं थोड़ा सा एक और स-, जो है कहानी समझाती हूँ, वो क्या है, diffusion across your plasma membrane. कैसे मिटाऊं यार, हम्म, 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 अब मुझे पूरा इतना सारा मिटाना पड़ेगा। हाँ चलो कोई बात नहीं, मैं मिटा देती हूँ। चलो सो अब मैं तुमको क्या पढ़ाने वाली हूँ, अब मैं तुमको पढ़ाने वाली हूँ diffusion across the plasma membrane. Let me make the cell plasma membrane. ये ठीक है, है ना। सपोज that कि मैंने अपनी सेल को काटा और सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को निकाल लिया। लेट मी कलर दिस यार, बहुत दिनों से मैंने कलर नहीं किया है और अब तो मेरा कलर करने का मन है तो आज तो मैं कलर करूंगी। चलो सो कलर कर लें थोड़ा सा। ये क्या है आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। अभी ध्यान से समझते जाना क्या बोल रही हूं मैं, जो मैं बोल रही हूं उसे ध्यान से समझना तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। डिफ्यूजन हमने बहुत बार पढ़ा हुआ है तो आई डोंट थिंक सो कि इसमें आपको कोई कंफ्यूजन होना चाहिए। उसके बाद भी है तो मैं क्या कर रही हूँ, अभी मैं पढ़ा ही रही हूँ ना आपको, तो पढ़ते जाओ। चलो थोड़ा सा मैं और इसको मोटा बना लेती हूँ। ये देखिए, Okay, so this is the plasma membrane. Done. अब एक एक करके अपन शुरू करते हैं। इसके अंदर क्या होती है? लिपिड बायलेयर। चलो बना लो भैया लिपिड बायलेयर। ये ब्लैक कलर सेलेक्ट किया था, चलो लिपिड बायलेयर बनाए। ये बन रही है लिपिड बायलेयर, सब लोग बना लीजिए, मेरे साथ साथ बनाइए लिपिड बायलेयर। अच्छा, इस डायग्राम की जरूरत मुझे बार बार पड़ेगी, ठीक है ना। ये लिपिड बायलेयर बना ली तुमने। अरे यार बहुत सारे बनाने पड़ रहे हैं, क्यों? चलो हम्म, हम्म, हम्म। लिपिड बायलेयर में ही लग रहा है बनाने में पूरा लेक्चर ही खत्म हो जाएगा, पर मैं बना के रहूंगी, हार नहीं मानूंगी, जब तक है जान जाने जहान मैं डायग्राम बनाऊंगी। चलो ये हो गया। सो लिपिड बायलेयर। अब इस लिपिड बायलेयर से समझना बात को, ये क्या है? सेल का internal part. So this is called as lumen. Lumen कह सकते हैं या इसी को हम साइटोप्लाज्म भी कह सकते हैं बच्चों। क्या कह सकते हैं इसको हम लोग? Cytoplasm. Done. So this is the cytoplasm, this is the outer environment. अब ध्यान से देखेंगे सब लोग जो मैं कह रही हूं कि मान लो, मान लो कि सेल के अंदर ऑक्सीजन आना है तो गैसेस तो यूं ही ट्रांसपोर्ट कर जाती हैं, किसी और कलर से बनाती हूँ। सो, जो गैसेस होती हैं वो यूं ही ट्रांसपोर्ट कर जाती हैं और अंदर आ जाती हैं। डन। O2 अंदर आ गई, ऐसे ही CO2 बाहर चली गई। सो, गैसेस का क्या हो रहा है यहां पर देखो, गैसेस का हो रहा है डिफ्यूजन। ओह, गैसेस का क्या हो रहा है? गैसेस का हो रहा है डिफ्यूजन। देखो अब यहां पर जब आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो क्या आपको किसी भी प्रकार की कोई एनर्जी देनी पड़ रही है क्या? नहीं भैया, O2 का कॉन्सेंट्रेशन बाहर ज्यादा था तो वो अंदर आ गए, CO2 का कॉन्सेंट्रेशन अंदर ज्यादा था तो वो बाहर चले गए, कोई टेंशन नहीं। पर अगर मैं बात करूं किसकी, प्लांट्स की बात करूं, किसकी बात करूं, क्योंकि हम प्लांट्स की बात कर रहे हैं तो प्लांट्स में सेल के अंदर CO2 का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होता है, सॉरी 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 सेल के अंदर जो है O2 का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होता है, इसलिए वो कहाँ चली जाती है, इसलिए वो कहाँ चली जाती है, इसलिए वो चली जाती है बाहर और बाहर से CO2 को अंदर ले लेती है। ठीक है, तो ये कहानी है प्लांट्स की। This is the condition for plant. पर नॉर्मली क्या होता है, ये होता है। पर इसका मतलब ये है कि हमें सेल इसका मतलब यह है कि हमें सेल में गैसेस को मूवमेंट करवाने के लिए आदमी अपने आप हो जाता है from higher concentration to the lower concentration. Done. तो हमेशा गैसेस का मूवमेंट जो होता है वो हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर होता है और ये बहुत ही स्लो प्रोसेस है। Diffusion is a very slow process, बहुत ही धीरे धीरे होता है। आपने इसमें कोई एनर्जी खर्च की नहीं। अब भैया बाहर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा था तो प्लांट ने, इसको मैं मिटा देती हूँ, है ना, ठीक। अब बाहर जो था कि कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा था तो सीधे सीधे प्लांट ने अंदर ले लिया क्योंकि उसे कार्ब, कार्बोहाइड्रेट बनाना है और अंदर सेल के अंदर ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन उस समय ज़्यादा हो रखा था इसलिए उसने बाहर भेज दिया। डन। तो ये क्या है, डिफ्यूजन। इसमें कोई आपको एनर्जी नहीं लगानी पड़ी, हमेशा जो है ये मूवमेंट पैसिव होता है। इसमें आपको बाहर से चल जा उधर मर जा तू उधर, वैसा नहीं करना पड़ेगा, अपने आप ये कहानी चलती रहेगी। ये एक बहुत ही स्लो प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है? स्लो प्रोसेस है। धीरे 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 अपन गैसेस का मूवमेंट करते रहते हैं। ठीक है, सो ये कहानी आपको क्लियर हो गई, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है अभी तक। चलो अब मैं आपको बताती हूँ, नाउ थोड़ा सा मैं पढ़ा देती हूँ, चलो देख लो थोड़ा सा क्या बोला मैंने। ओके नाउ फिर आगे और पढ़ाती हूँ ना। Various materials are transported into and out of the living cell by number of method. कैसे कैसे ट्रांसपोर्ट करेंगे आप? डिफ्यूजन से, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से एंड एक्टिव ट्रांसपोर्ट से। ये तीनों मेथड हमें पढ़ने हैं। पहला हम डील कर रहे हैं वो है डिफ्यूजन। ठीक है, अब डिफ्यूजन में आप क्या देख रहे हैं, सिर्फ डिफ्यूजन देखो, अभी आपको इधर उधर टीम टाइम नहीं देखने की जरूरत है। यहाँ पर जो भी पार्टिकल है उसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है और वो कंसंट्रेशन वाले जो पार्ट जिनका कंसंट्रेशन ज्यादा है वो अपने आप यहाँ से उड़ते हुए सेल के अंदर आ चुके हैं। ठीक है, कोई उनने दिमाग नहीं लगाया, सीधे जहां से कंसंट्रेशन ज्यादा है कम की ओर चले जाओ। डन। उसके बाद आगे बात करते हैं। चलिए देखिए, द अब डिफ्यूजन वही का देखो सब लिखा हुआ है, पढ़ लो थोड़ा सा, देख लो। The movement of molecules or ions from the region of their higher concentration to the region of their lower concentration until the molecule are evenly distributed throughout the available space, it is called as diffusion. हम टंकी का पानी from the higher concentration to the lower concentration तब तक मूव करते रहेंगे जब तक कि दोनों टंकियों का पानी बराबर ना हो जाए। तो ये कैसा डिफ्यूजन है? लिक्विड का डिफ्यूजन होता है। अब हम क्या है, अगरबत्ती जलाए, मैडम इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, अगरबत्ती जब तुम जलाते हो तो जब तुम जलाते हो तो उस एरिया में कितनी सुगंध आती है। पंद्रह मिनट बाद उस एरिया में जाओ तो उतनी सुगंध नहीं आएगी क्योंकि जो गैस के पार्टिकल हैं वो पूरे एनवायरनमेंट में फैल गए हैं। अब स्मेल आएगी पर हर जगह आएगी और बहुत ही कम आएगी, धीरे धीरे गायब हो जाएगी क्योंकि मॉलिक्यूल बहुत ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट हो गए। एनवायरनमेंट इतना बड़ा है, कब तक तुम इवनली डिस्ट्रीब्यूट करोगे? इवनली डिस्ट्रीब्यूट करने जाओगे तो स्मेल ही खत्म हो जाएगी। ठीक है, नाउ सो देखो क्या बोल रहा है ये, ध्यान से देखो। प्लाज्मा मेम्ब्रेन मैंने तुम्हें बनाई थी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में क्या हो रहा है, लिपिड बाय लेयर होती है, लिपिड बाय लेयर होती है। अब ध्यान समझो, हम लिपिड बाय लेयर से पानी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। सपोज दैट यहाँ लिपिड बाय लेयर हुई है, क्योंकि बात चली है तो दूर तक लग जाएगी। सपोज दैट कि ये आपका एनवायरनमेंट है, ये सेल का अंदर है साइटोप्लाज्म पार्ट, यहाँ पर वाटर भयंकर पड़ा हुआ है, बिल्लू भयंकर रो रहा है, हाँ, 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 मुझे भी कोई अंदर ले जा लो। तो थोड़ा बहुत वाटर पार्टिकल, वाटर पार्टिकल बोल रही हूँ, वाटर मॉलिक्यूल जो है वो अंदर जा सकते हैं, थोड़े बहुत, थोड़े बहुत, बार बार थोड़े का शब्द का इस्तेमाल कर रही हूं मैं, ठीक है। थोड़े बहुत वाटर, वाटर जो मॉलिक्यूल है वो अंदर जा सकते हैं। पर अगर तुम्हें यह लगता है कि सारे मॉलिक्यूल उड़ते हुए प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर चले जाएंगे, मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सेल के अंदर चले जाएंगे, तो ऐसा नहीं होगा। ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि लिपिड का जो टेल है ना, ये पानी से नफरत करता है। मुझे नफरत है उस पानी से जो मेरे अंदर से गुजारोगे तुम। अगर यहाँ पर पानी का जो है मॉलिक्यूल भरा हुआ है और अगर तुम इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सपोज that कि मैं क्या बोल रही हूँ वो अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखो देखो मैं क्या बोल रही है तुमको समझो, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, डन, ठीक है, डन। देखो क्या बोल रही हूं, मेरा, मेरे कहने का मतलब क्या है, यहां पर पानी भरा पड़ा है, डन। अब ये जो पैर है ना, ये पानी से नफरत करता है। तुम इसके बीच से पानी गुजारोगे ना तो बोलेगा सुनो सुनो मेरे पैर गीले नहीं होने चाहिए। अब भैया पानी किसी के ऊपर फेंकोगे तो पैर तो गीले होने ही है, कोई बचा थोड़ी सकता है। तो तुम थोड़े बहुत एक आध थोड़े बहुत मॉलिक्यूल ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट कर सकते हो साइटोप्लाज्म में, मेरी बात समझो, थोड़े बहुत वाटर के मॉलिक्यूल साइटोप्लाज्म में तुम ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। पर अगर तुम, तुम ये सोचते हो कि सारा वाटर मॉलिक्यूल, मान लो कि यहाँ पे डेढ़ हजार वाटर मॉलिक्यूल पड़े हैं, तो तुम इसमें से बीस ला सकते हो, डेढ़ हजार नहीं ला सकते। अगर तुम्हें ये लगता है कि तुम डेढ़ हजार ला पाओगे तो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जो टेल है ना ये नफरत करती है पानी से। अगर तुम इसको, ये, ये कैसी होती है, ये लिपोफिलिक और हाइड्रोफोबिक है, नफरत है इसको पानी से, सिर्फ लिपिड से प्यार है। तुम तेल ले आओ ये बड़ी खुश रहेगी, ठीक है, तुम कोई नॉन पोलर चीज ले आओ ये खुश रहेगी। पर अगर तुमने कोई पोलर चीज लाई तो इसको नफरत है उस चीज से, इसलिए ये इससे आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन से यूं ही पानी का ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते। हाँ, you can transport the gases easily from the trans, uh, from the plasma membrane, उसमें कोई, uh, प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा बहुत पानी का मॉलिक्यूल भी आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। पर अगर आप ये सोचते हैं कि सारा पानी ट्रांसपोर्ट कर दोगे तो नहीं, सिंपल डिफ्यूजन से we can transport the gases from the from the outer environment to the cytoplasm, ठीक है, डन। ये कहानी सबको क्लियर हो गई। आई होप कि आपको कंसेप्ट समझ में आ रहे होंगे। देखो अब diffusing particle creates certain pressure, it is called as diffusion pressure, which is directly proportional to the number of concentration of the diffusing particle. देखो अब ये क्या बोलना चाह रहा है, ध्यान से देखो। देखो सपोज that कि ये वाटर मॉलिक्यूल है, डन। अभी यहाँ पर मान लो 100 वाटर मॉलिक्यूल है और यहाँ पर सिर्फ 3 वाटर मॉलिक्यूल है, ठीक है। किस जगह पर डिफ्यूजन प्रेशर ज्यादा होगा? यहाँ पर डिफ्यूजन प्रेशर क्या होगा? ज्यादा होगा, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पार्टिकल कितना है। अगर कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इंक्रीज करोगे तो डिफ्यूजन प्रेशर भी ज्यादा हो जाएगा। Done. The molecule move from the higher diffusion pressure to the lower diffusion pressure. हालांकि मैं भी आपको पढ़ाने भी वाली हूँ, ठीक है। कुल मिला के आप ये बोल सकते हो diffusion pressure is nothing, it is the concentration of molecule बच्चों। तो हमेशा जो है अगर मान लो कि आज हमें माता का जगराता करना है और माता के जगराते में बहुत सारे लोग आ गए हैं, पाँच हजार लोग आ गए हैं, तो ऑब्वियसली मैं उस जगह पर जाऊंगी जाऊंगी जहां पर कॉन्सेंट्रेशन कम होगा। तो जिस जगह पर लोग ज्यादा हैं मतलब कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है लोगों का, लोगों लोग मतलब मॉलिक्यूल्स का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है तो डिफ्यूजन प्रेशर भी ज्यादा होगा। और molecules always runs towards the lower concentration of the molecule, so in the diffusion we can transport the molecule from the higher diffusion pressure to the lower diffusion pressure. So it is nothing, it is the pressure of the molecule into the particular environment, ठीक है, ओके। तो हम लोअर की ओर भागते हैं। चलो now features of diffusion discuss करते हैं, क्या है फीचर ऑफ डिफ्यूजन। इतनी कहानी सबको क्लियर हो। चलो बच्चों अब देखो फीचर्स ऑफ डिफ्यूजन क्या है, हालांकि आप बहुत सारे जान गए हो। देखो हमेशा नंबर वन फीचर क्या है कि जो भी मॉलिक्यूल आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हो वो हमेशा हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर जाना चाहिए, ये नंबर वन फीचर है, ठीक है। नंबर टू फीचर क्या है कि रैंडमली ये प्रोसेस हो रही है, ठीक है, रैंडमली ये प्रोसेस हो रही है, इसमें कुछ नहीं है कि हमको लाइन से मॉलिक्यूल को भेजना है कि सारे मॉलिक्यूल ऐसे ऐसे ही जाए, रैंडमली कोई भी मॉलिक्यूल इधर की ओर मूव कर सकता है, ठीक है। हमेशा ऐसा नहीं होगा कि इसका मूवमेंट, इस मॉलिक्यूल का मूवमेंट इस पे डिपेंडेंट है, नहीं, every molecule's movement is independent. मुझे इधर जाना है मैं अकेले जाऊंगी, मेरे पीछे वाले को आना है तो तू आ जा, तेरे को नहीं आना है तो मत आए, पर movement of each molecule is independent from each other, ठीक है। तो पहला मैंने क्या बताया कि मॉलिक्यूल का जो मूवमेंट होना चाहिए वो हमेशा हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर होना चाहिए। दूसरा मैंने क्या बताया कि ये मूवमेंट जो होते हैं ये रैंडम होते हैं, ऐसा नहीं है कि मॉलिक्यूल लाइन बना के चलेंगे। तीसरा मैंने क्या बताया कि हर मॉलिक्यूल का कि जो मूवमेंट है वो इंडिपेंडेंट है, उसको नहीं लेने देना है कि पीछे वाला क्या कर रहा है, ठीक है, डन। तीसरा हम बात करते हैं, देखिए very important to plant, हाँ टेक्स्ट देखिए क्या है, it is a slow process, ठीक है। ये कौन सा नंबर है, आई थिंक ये चार नंबर है ना, this is the four number है। तो चार नंबर ये कहता है कि ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही स्लो है और ये डिपेंडेंट नहीं है किसी सिस्टम में। इसका मतलब ये है कि तुम इसको ग्लास में कर लो, तुम इसको बी-, बीकर में कर लो, तुम इसको कढ़ाई में कर लो, तुम इसको पतीले में कर लो, इससे कोई मतलब नहीं है। इसको लेना देना नहीं है कि हम कौन सा सिस्टम, अ, पे काम कर रहे हैं। हम पानी की टंकी, टंकी पे कर सकते हैं, किसी कटोरी में कर सकते हैं, इसको कोई लेना देना नहीं है कि हम किस सिस्टम पर काम करवा रहे हैं। इस मैकेनिज्म का मतलब यह है कि तुम कहीं भी करो, हमेशा पार्टिकल का मूवमेंट, मॉलिक्यूल का movement higher to lower concentration होगा। Very important to plant since it is the only means of gases movement in the plant body. ठीक है, आपको पता है कि मैंने आपको बताया कि सबसे ज्यादा जो डिफ्यूजन होता है वो गैसेस में होता है। Not even the plant, even in the human body. Human body में भी अगर आपको गैस मूव करनी है तो आपको डिफ्यूजन ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। Diffusion is the only movement for the gases. ठीक है, ओके, तो अगर आपको लंग्स से ब्लड और ब्लड से लंग्स को हवा देनी है, लंग्स से ब्लड को क्या दोगे ऑक्सीजन, ब्लड से लंग्स को क्या दोगे कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये सब क्या है, डिफ्यूजन ही है। Diffusion is obvious in the gases and liquid, but diffusion in the solids rather than solid surface is more. Surface लिखेंगे यहाँ पे, एनसीईआरटी में सरफेस शब्द दिया हुआ है कि सॉलिड से ज्यादा सॉलिड सरफेस पे डिफ्यूजन ज्यादा होता है। डन, ठीक है, फीचर्स ऑफ डिफ्यूजन सबको क्लियर हो गए, ये कहानी क्लियर हो गई। So what is the features तो डन हो गए। फीचर्स में मैंने आपको क्या बताया कि ये एक स्लो प्रोसेस है। Done, this is the slow process. ठीक है, इसमें क्या होता है, मूवमेंट का मूवमेंट किसमें से होता है, मॉलिक्यूल का, हायर टू लो कॉन्सेंट्रेशन, ये भी क्लियर हो गया। ठीक है, फिर मैंने आपको क्या बताया, रैंडम प्रोसेस है ये, ठीक है, रैंडम प्रोसेस है, डन, तीन हो गए। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया कि, अ, इंडिपेंडेंट मेथड है ये, कैसा है, इंडिपेंडेंट है। ठीक है, ओके, सबसे ज्यादा किसमें होता है, गैसेस में होता है, और किसमें होता है, लिक्विड में भी हो सकता है, और किसमें हो सकता है, सॉलिड सरफेस में भी हो सकता है। ठीक है, ये हमारे फीचर्स हो गए डिफ्यूजन के। ठीक है ना, अब हम बात कर रहे हैं किसकी, factor which affect the diffusion. Done, कौन कौन से फैक्टर हैं जो डिफ्यूजन को अफेक्ट कर सकते हैं। फैक्टर अफेक्ट्स, ऐसा लिखती हूं, फैक्टर अफेक्टिंग डिफ्यूजन। ठीक है, आई थिंक ये क्लियर है। अब कौन कौन से फैक्टर हैं जो डिफ्यूजन को अफेक्ट कर सकते हैं, बताइए कौन कौन से फैक्टर हैं जो डिफ्यूजन को अफेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले है टेम्परेचर। नंबर वन फैक्टर जो डिफ्यूजन को अफेक्ट कर सकता है वो है तापमान। ठीक है, अब देखो, अगर किसी सिस्टम का, ध्यान से समझो, अगर मान लो मान लो टेम्परेचर की बात कर रही हूँ, ये कोई एक सिस्टम है, डन। यहाँ पर एक्स मॉलिक्यूल पड़े हुए हैं, ठीक है, यहाँ पर 100 मॉलिक्यूल पड़े हुए हैं, ठीक है, 100 मॉलिक्यूल वाटर के पड़े हुए हैं, यहाँ पर तीन ही हैं, ठीक है, यहाँ पर तीन मॉलिक्यूल हैं वाटर के। अब अगर मैंने नॉर्मली ये कैसे डिफ्यूज कर रहे हैं, नॉर्मली ये thirty seven degree, 37 degree centigrade पर डिफ्यूज कर रहे हैं, ठीक है। पर अगर मान लीजिए मैंने इसका टेम्परेचर कितना बढ़ा दिया, 50 डिग्री कर दिया, तो इस पे जो पार्टिकल हैं वो फटाफट मूव करने लग जाएँगे। पहले ये कैसे थे, 37 पे नॉर्मली मूव कर रहे थे धीरे धीरे, हाँ, हर एक सेकंड पे एक मॉलिक्यूल मूव कर रहा था। पर अगर मैं इनका जो है 50 डिग्री टेम्परेचर कर दूँ तो इनका रेट ऑफ डिफ्यूजन क्या हो जाएगा बच्चों, ज्यादा, ठीक है। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है वो ज्यादा हो जाता है, ठीक है। नाउ दूसरा जो फैक्टर जो इफेक्ट करता है वो है प्रेशर। वो क्या है बच्चों, प्रेशर। अगर मैं यहाँ पर देखो, मैं सीधी आपको बताई थी, अगर किसी कमरे में, हाँ दूसरा फैक्टर तो लिख दूं मैं, दूसरा फैक्टर है प्रेशर, ठीक है। प्रेशर क्या कहता है वो ध्यान से समझिए। कोई एक कमरा है, ठीक है, इस कमरे की कैपेसिटी 25 लोगों की है, पर अगर मैं उस कमरे में 125 लोग भ-, भर दूं तो प्रेशर क्या हो जाएगा लोगों का, ज्यादा। अब लोग कहाँ की ओर मूव करेंगे, खाली कमरे की ओर मूव करेंगे। तो अगर आप किसी सॉल्वेंट या सॉल्यूट का प्रेशर बढ़ाते जाते हो तो हमेशा जो डिफ्यूजन होगा वो ज्यादा होता जाएगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि, अ, एक टंकी है, ठीक है, एक मैं टंकी का एग्जांपल बहुत अच्छा होता है इसलिए मैं बताती हूँ बार बार। सपोज that कि एक टंकी है जो कि 150 लीटर की है। 150 लीटर की टंकी पर मैंने, अ, पहले 25 लीटर पानी भरा तो उसका डिफ्यूजन धीरे धीरे होगा। जब 150 लीटर मैं पानी भर लूँगी उसमें तो डिफ्यूजन क्या होगा, ज्यादा होगा, क्योंकि पानी का प्रेशर उस टंकी पे ज्यादा हो गया है। जितना ज्यादा प्रेशर अप्लाई करोगे उतना जल्दी डिफ्यूजन होगा। तो more pressure, if you increases the pressure, ठीक है, if you increase the pressure the diffusion will increase, ठीक है। नाउ थर्ड जो फैक्टर जो डिफ्यूजन को अफेक्ट करता है वो है कॉन्सेंट्रेशन। वो क्या है भैया, कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। Concentration, if you increase the concentration diffusion will increase, ठीक है। तो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो डिफ्यूजन को अफेक्ट करते हैं? डिफ्यूजन को टोटल 3 फैक्टर अफेक्ट करते हैं। पहला है टेम्परेचर, दूसरा है प्रेशर, तीसरा है कॉन्सेंट्रेशन। तीनों को इंक्रीज अगर आप करेंगे तो आपका डिफ्यूजन ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। Done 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 done. उसके बाद what is the significance of diffusion, ठीक है। देखिए एनवायरमेंट, इतने सारे प्लांट पूरे दुनिया में हैं, ध्यान समझो, इतने सारे प्लांट पूरी दुनिया में हैं बच्चों, डन। अब इतने सारे प्लांट्स जो हैं इन सबको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होता है और ये ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। तो अगर आपको ये समझना है कि प्लांट्स में गैसियस एक्सचेंज कैसे होता है तो इसलिए आपको डिफ्यूजन पढ़ना पड़ेगा। तो अगर आप डिफ्यूजन पढ़ लोगे तो आप मैकेनिज्म समझ जाओगे कि कैसे गैसियस डिफ्यूजन होता है into the plant. So this is the significance of diffusion, ठीक है। सो डिफ्यूजन समझ गए, मैकेनिज्म समझ गए, फीचर समझ गए, फैक्टर समझ गए जो अफेक्ट करते हैं, और सिग्निफिकेंस समझ गए। Done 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 done. अब आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले ये सिखाया कि जो डिफ्यूजन होता है वो अपने आप होता है, उसको पीछे से धक्का लगाने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। पर बहुत सारे, अच्छा ये एक पैसिव प्रोसेस है। फीचर्स में एक चीज मैं शायद बोलना भूल गई होंगी लिखना, फीचर्स में एक चीज और, ये एक पैसिव प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है? पैसिव प्रोसेस है जिसमें आपको एटीपी खर्च एक्सपेंडिचर नहीं करना पड़ता, ये अपने आप ही हो जाती है। डन। पर कई मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल को यूँ ही नहीं पार कर पाते। हालाँकि बात ऐसी है कि तुम उसमें कोई एटीपी खर्च नहीं करोगे बच्चों, ध्यान समझो, तुम उसमें कोई एटीपी खर्च नहीं करोगे, ना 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 मुन्ना ना, तुम कोई एटीपी खर्च नहीं करोगे, पर ये यूँ ही नहीं पार हो जाते, ठीक है, यूँ ही नहीं पास हो जाते, तुमको इसके लिए एक स्पेशल पैसेज बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार का डिफ्यूजन जो अपने आप ना हो पाए उसे हम कहते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। इसका मतलब यह है, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हम सबके साथ भी है। जैसे मान लो तुम अपने आप भी एग्जाम पास कर सकते हो, दिस इज द डिफ्यूजन. पर अगर तुम्हारे में फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हो जाए, ठीक है, तो इसे आप कहते हैं, मतलब फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हो जाए तो तुम अपना एग्जाम बहुत अच्छे से पास कर पाओगे। इसका मतलब ये कि तुम नीट का एग्जाम देने वाले हो, अगर मैं तुम्हें थोड़ा सा पढ़ा दूँ अच्छे से तो तुम, तुम जो नीट है वो आसानी से क्लियर कर पाओगे। This is the facilitated diffusion कि तुम्हारे में मूवमेंट तो हो रहा है मॉलिक्यूल्स का, समझ रहे हो बात को, क्या बोल रही हूं मैं, कि मूवमेंट तो हो रहा है मॉलिक्यूल का, पर उसमें आपको किसी चीज की हेल्प लगेगी, कोई एनर्जी नहीं खर्च होगी, कोई एनर्जी नहीं खर्च होगी, बिल्कुल एनर्जी खर्च नहीं होगी, पर इसमें आपको किसी की सहायता की जरूरत पड़ेगी। डन। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन भी एक पैसिव प्रोसेस होता है जिसमें आपको किसी की सहायता की जरूरत होती है। डन। अब मैं आपको इसकी कहानी जो मुझे समझानी है वो मैं क्लियर कर रही हूं। चलिए आ जाइए, देखिए फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या होता है, शुरू करें। तो सहायता वाला मूवमेंट, बिना सहायता के चले जा रहे हो तो नॉर्मल डिफ्यूजन, सहायता चाहिए तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। चलो देखते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या होता है।
चलो तो अब फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के बारे में देखते हैं क्या है कहानी फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन की। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में आपको थोड़ी सी सहायता चाहिए है, पर ये एग्जैक्टली पता है कैसा है, सिंपल डिफ्यूजन की तरह ही है। कैसा ही है? सिंपल डिफ्यूजन की तरह है, इसमें कोई बहुत लोचा नहीं है, सिंपल डिफ्यूजन की तरह है, पर इसमें आपको कुछ चीज़ें की जानकारी होनी चाहिए, वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए क्या है, मैं पीछे वाली ब्लैंक स्लाइड को यूज करूंगी जिससे मैं आपको समझा पाऊँ Means of Transport में। चलिए देखिए, ध्यान से समझना है ना। हम लोग यहाँ पर किसके बारे में बात कर रहे हैं? हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के कुछ फीचर्स हैं जिसको अपन को डिस्कस करना बहुत जरूरी है बच्चों। देखो क्या है वो, सबसे पहले ये सिंपल डिफ्यूजन की तरह ही है, मतलब ये पैसिव है, ठीक है, मतलब इसमें आपको कोई एटीपी खर्च करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये कैसा होगा? Along with concentration gradient, along with concentration gradient, ठीक है, हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर, ठीक है। उसके बाद ये कैसा होता है, इसमें आपको हेल्प चाहिए, ठीक है, हेल्प किसकी चाहिए? प्रोटीन्स की चाहिए, ठीक है। देखते हैं वो कौन से प्रोटीन्स हैं। डन, ये कहानी आपको क्लियर हो गई, ठीक। फैसिलिटी, बस इतने फीचर्स है इसके, बाकी इसमें कुछ नहीं है, बाकी इसमें कोई टेंशन नहीं, ठीक है। अब समझो ये क्या है कहानी। अब मैं मिटा दूं इसको, अब तुम समझते जाना मैं क्या बोल रही हूँ, ठीक है। देखो सिंपल डिफ्यूजन जो है, सिंपल डिफ्यूजन देखो मैं पता के बना के समझाती हूँ तुम लोगों को कैसे बनाऊं यार। चलो बनाती हूँ, फटाफट से बनाती हूँ। सबसे पहले मैं एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन ड्रॉ कर लेती हूँ, अच्छी नहीं बनी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ड्रॉ कर लेती हूँ, ये ड्रॉ कर ली मैंने, है ना। Okay, now let me make the let me make the plasma membrane. अच्छा, इस स्ट्रक्चर में मैं दो तीन चीज़ें आपको समझाऊंगी, इसलिए मैं इसमें थोड़े से मॉडिफिकेशंस भी करूंगी, तो ध्यान से देखते जाना, ठीक है। मैं थोड़ा इसको मोटा मोटा बना ले रही हूँ क्योंकि अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं है, पर मैं आपको समझा के रहूंगी। What I am making, मैं बना क्या रही हूँ, मैं बना रही हूँ प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर, ठीक है। मैं आपको ये सिखा रही हूँ कि किस तरीके से आप हेल्प करते हो किसकी, वो अभी आपको समझ में आ जाएगा। चलो, सो ये क्या बना रही हूँ मैं, ये बना रही हूँ मैं लिपिड। क्या बना रही हूँ मैं, इसकी लिपिड बना रही हूँ। चलो फटाफट से लिपिड की लाइनिंग बना दूँ, पैर बना दूँ। अब मैं एक पोर्शन बना ले रही हूँ, अब सारे ही बना देती हूँ यार, बना रही हूँ तो। चलो, तो ये क्या बना दिया मैंने, ले प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और ये बना दिया मैंने लिपिड, ठीक है। एक एक बना देती हूँ, ठीक है, ऐसा।
ओफो, फिर वो अच्छे नहीं लगते। चलो कोई बात नहीं, इतने बना दिए मैंने, I hope कि उतनी कहानी क्लियर हो जाएगी। चलो अब देखो ध्यान से, फैसिलिटेटेड, अब देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में आप क्या-क्या पास कर सकते हैं। सबसे पहले सुनो कि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से आप क्या-क्या पास कर सकते हैं। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से आप गैसेस पास कर सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई आपको किसी भी डिफ्यूजन में, इवन फैसिलिटेटेड हो चाहे सिंपल डिफ्यूजन हो, आप पार कर सकते हो, ठीक है, गैसेस पास कर सकते हो। और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से आप लिपिड को भी पास कर सकते हो, ठीक है, किसको पास कर सकते हो, लिपिड को पास कर सकते हो, ठीक है। लिपिड क्यों पास कर सकते हो, क्योंकि लिपिड है, लिपिड हूं मैं और लिपिड से प्यार करता हूं, सीधी कहानी है, मैं लिपिड हूं और लिपिड से प्यार करता हूं, तो जो भी लिपिड वाला होगा उसको तो मैं क्रॉस करने ही दूंगा, ठीक है। पर ये पार किसको नहीं करने देते, क्वेश्चन तो ये है कि ये पार किसको नहीं करने देते, ये एक बड़ा क्वेश्चन है ना कि किसको ये ट्रांसपोर्ट नहीं होने देते। किस कलर से लिखूं यार, इसमें कलर की बहुत वो है, ठीक है, किसको ये ट्रांसपोर्ट नहीं होने देते, ये एक क्वेश्चन है, किसको नहीं ट्रांसपोर्ट होने देते, ये ट्रांसपोर्ट नहीं होने देते हाइड्रोफिलिक चीज को। किसको नहीं ट्रांसपोर्ट होने देते, हाइड्रोफिलिक चीज को, ठीक है। हाइड्रोफिलिक चीज कौन सी होती है, जो पानी को प्यार करती है, ठीक है, ये ये नहीं पानी का होने देते, ठीक है, ये शुगर वगैरह को ट्रांसपोर्ट नहीं होने देते, ठीक है, इनके साथ बहुत लोचा है, ये नहीं ट्रांसपोर्ट होने देते। अब पर फिर भी, फिर भी क्या है, ये क्या है अपना, this is the outer environment, ये क्या है आपका आउटर एनवायरनमेंट और ये है आपका साइटोप्लाज्म। पर किसी ना किसी तरीके से हमें चीजों को अंदर तो भेजना ही है, ठीक है। तो सिंपल डिफ्यूजन जैसे सपोज that कि कोई पार्क है, सपोज that कि मैं पार्क है, ठीक है। अब मान लो मैं ऑक्सीजन की बात कर रही हूं, तो ये ऑक्सीजन तो अपने आप, अगर मैं किसकी बात कर रही हूँ, ऑक्सीजन की, तो ये ऑक्सीजन तो जो है अपने आप यहाँ से ट्रेवल करके यहाँ आ जाएगी, कोई टेंशन नहीं। तो ये, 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 ये एक पार्क है, ये झाड़ी लगी हुई है, तो झाड़ी को अपन एक छलांग मारे और कूद कर आ गए, अपन को कोई टेंशन नहीं। पर अब मैं पहुंची गेट के पास, ठीक है, मैं किसके पास पहुंची, गेट के पास। गेट कीपर ने ये बोला कि अगर आप चाहते हैं कि पार्क के अंदर आप जाएं, देखिए ये तो ये लफंगे हैं, ये उचक्के हैं, इनको कोई मतलब नहीं है, ये जो CO2 और ऑक्सीजन है ये अपने आप ऐसे ही ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं, इनको कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो ये झाड़ियों के पीछे दबे हैं, ये तो उचक्के बदमाश हैं, इनको कोई टेंशन ही नहीं है, ये अपने आप ही चले जाते हैं। पर जैसे मान लो कि ये पार्क है, अब ये पार्क कैसा है, ये बुजुर्गों का पार्क है, तुम झाड़ी के पीछे छुपे थे तो अपने आप चले गए, this is called as simple diffusion, ठीक है। पर अगर ये पार्क जो है बुढ़ों का पार्क है, ठीक है, क्या है ये बुढ़ों का पार्क है बच्चों, तो आपको जाने के लिए अगर ये बुढ़ों का पार्क है, अरे यार, अगर ये बुढ़ों का पार्क है तो आपको जाने के लिए यहाँ पर एक गेट लगा होगा।
अब यहाँ से आप ध्यान सुनो, बाकी पार्क की किसी भी जगह से, बाकी प्या-, पा-, पार्क की किसी भी जगह से आप मूव नहीं कर सकते। आपको अब आप उचक्के हो तो आप तो घुस जाओ झाड़ियों के पीछे से, कोई टेंशन नहीं है, पर अगर आपको पार्क में जाना है तो आपको यहीं से होकर गुजरना पड़ेगा, ठीक है, डन, ठीक है। इस अब ध्यान समझते जाइएगा मैं क्या बोल रही हूँ। देखो, अगर आपको पार्क जाना है तो आपको इस गेट से होकर गुजरना पड़ेगा, ठीक है। अब मान लो, मान लो मैंने आपको क्या बोला कि अगर कोई हाइड्रोफिलिक चीज तुम यहाँ से गुजार दोगे तो वो पानी को प्यार करती है, पर इसके जो पैर हैं, पैर कैसे थे, वो पानी से हेट करने वाले हैं। तो अगर तुम पानी इसको यहाँ से पार करोगे, कोई भी चीज जो पानी से प्यार करती है, इवन वाटर भी अगर तुम यहाँ से पास करोगे तो वो पार ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि लिपिड की जो टेल होती है वो पानी से नफरत करती है। तो हमने क्या बना लिया है, एक चैनल, हमने क्या बना लिया है, एक रास्ता, ठीक है। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, हम प्रोवाइड कर रहे हैं एक रास्ता, ठीक है, एक पाथवे प्रोवाइड कर रहे हैं। किसका पाथवे प्रोवाइड कर रहे हैं हम, प्रोटीन्स का पाथवे प्रोवाइड कर रहे हैं कि भैया तुमको इन झाड़ियों से मिलना ही नहीं पड़ेगा, तुमको सीधा सीधा रास्ता दे दिया, तुम अंदर चले जाओ, ठीक है। तो इन्हें ये जो रास्ता है, ठीक है, इन रास्ते को आप क्या कहते हैं, इन रास्ते को हम कहते हैं प्रोटीन्स। क्या कहते हैं भैया इन्हें हम, प्रोटीन्स। ध्यान से समझते जाइएगा मैं क्या बोल रही हूं, ठीक है। अब ये जो प्रोटीन्स होते हैं इनको आप कहते हैं चैनल प्रोटीन्स। इनको आप क्या कहते हैं बच्चों, इन्हें आप कहते हो चैनल प्रोटीन्स, ठीक है। It is called as channel protein, ठीक है, ये होते हैं चैनल प्रोटीन। डन, समझ गए। अब मान लो कि आउटर एनवायरनमेंट पे शुगर के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स पड़े हुए हैं, ठीक है, ये पड़ा हुआ है मेरे पास ग्लूकोज, ठीक है। अब मैं चाहती हूं कि ग्लूकोज को यहां से यहां ट्रांसपोर्ट किया जाए, ठीक है। तो देखो आप लोगों ने एंजाइम्स में ये कहानी पढ़ी भी होगी जो मैंने तुम्हें पढ़ाई भी है कि ग्लूट फोर नाम का यहाँ पर एक चैनल प्रोटीन प्रेजेंट होता है, ठीक है। ग्लूट फोर, कौन सा ग्लूट फोर, जो ग्लूकोज को आउटर एनवायरनमेंट से इनर एनवायरनमेंट में लाकर छोड़ देता है without the interacting of plasma membrane. तो ये गु-, ये एक ऐसा गेट है पार्क का जिससे बूढ़ी औरतें आसानी से पार कर सकती हैं without the interacting with these bushes, ठीक है, ओके। और ये सब कैसे होते हैं, ये हाइड्रोफिलिक होते हैं, ये पानी को प्यार करते हैं, तो ये हेड तो अट्रैक्ट कर लेगा पर अंदर नहीं पार करोगे क्योंकि जो पैर है वो नफरत करता है पानी वाली चीजों से, ठीक है। ये सिर्फ उन चीजों को पार कर पाएंगे जो लिपिड हैं, जो लिपिड को प्यार करते हैं, या लिपिड जो है, अ, लिपिड को प्यार करते हैं, या जो खुद लिपिड है, या गैसेस, ठीक है। नाउ जैसे मान लीजिए सपोज that, अ, ये ग्लूकोज हो गया, ये कौन से प्रोटीन होते हैं, चैनल प्रोटीन्स। कौन से प्रोटीन होते हैं बच्चों, चैनल प्रोटीन।
ठीक है, डन। ये कहानी आपको क्लियर हो गई। नाउ अब मैं आपको बताती हूँ कैरियर प्रोटीन्स के बारे में, ठीक है। कैसे बताती हूँ कैरियर प्रोटीन के बारे में। यहाँ पर एक और प्रकार के प्रोटीन्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं कैरियर प्रोटीन्स, ठीक है। अभी कैरियर प्रोटीन कैसे हैं, ऐसे किस कलर से बनाऊं यार, देखो सपोज that कि मैं किसी कैरियर प्रोटीन की बात कर रही हूँ, ठीक है, इस कैरियर यहाँ पे बना रही हूँ। सपोज that कि ये जो चोच जैसा दिखाई दे रहा है ये एक कैरियर प्रोटीन है, ठीक है, चैनल प्रोटीन है। चैनल प्रोटीन के थ्रू आपने ट्रांसपोर्ट किया, चैनल प्रोटीन में एक रास्ता होता है जो सीधे ट्रांसपोर्ट करके यहाँ चैनल प्रोवाइड कर देता है, एक चैनल। पर कैरियर प्रोटीन क्या है, मैं तुमको ऐसे पकड़ के ले जाऊंगा, तुमको छोड़ दूंगा और फिर वापस अपनी जगह पर आ जाऊंगा। तो कैरियर प्रोटीन वो होते हैं जो जिस चीज को मान लो ट्रांसपोर्ट करना है, ठीक है। सपोज that कि यहाँ पर मुझे कोई चीज ट्रांसपोर्ट करनी है या मैं चाहती हूँ कि ये वाला अमाइनो एसिड जो है वो ट्रांसपोर्ट हो जाए अंदर की ओर, ठीक है। Then what I have to do, मेरी ये जो चोंच आपको दिखाई दे रही है ना, इस चोंच से मैं अमाइनो एसिड को पकड़ूंगी और उसके बाद इसको मैं उल्टा कर दूंगी और उल्टा करने के बाद इसकी चोंच को उल्टा करके अपने अमाइनो एसिड को यहाँ पर छोड़ दूंगी। डन। आपने दोनों में डिफरेंस क्या समझा? फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में आप कोई भी चीज डायरेक्टली प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकता है तुम, क्योंकि तुम देखो हम जो हाइड्रोफिलिक चीज है उसको तो ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर तुम हाइड्रोफिलिक चीज को ट्रांसपोर्ट करोगे तो वो इसी जगह पर फंस जाएगी, क्योंकि जो पैर है ना लिपिड का वो नफरत करता है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, एक रास्ता बनाना पड़ेगा ताकि तुम इनसे मिलो ही नहीं, सीधे सीधे पार हो जाओ। तो मान लो कि ये चाहे ये किससे बने होते हैं, ये आओ ये किससे बने होते हैं, ये जो रास्ता हमने बनाया ये ओ हो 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 ये रास्ता जो हमने बनाया ये किससे बने हैं बच्चों, ये बने हैं प्रोटीन से। किससे बने हैं रास्ता, ये रास्ता is made up of proteins, ठीक है। The there are two types of protein, channel protein and carrier protein. Done. ये क्या है बच्चों अपने, ये होते हैं कैरियर प्रोटीन, यहाँ पे लिख दे रही हूं मैं, ठीक है। ये होते हैं कैरियर प्रोटीन। कैरियर प्रोटीन किसी भी चीज को पकड़ते हैं और फिर पलटकर उसे साइटोप्लाज्म में डाल देते हैं। चैनल प्रोटीन वो रास्ता है कि तुम पकड़ लो और सीधे सीधे जाकर साइटोप्लाज्म में फेंक दो, ठीक है। तो इस तरीके से हम कोई भी हाइड्रोफिलिक चीज को, इवन वाटर को भी हम आसानी से ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। Please please take the screenshot of this line. आगे देखते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में, तो ये हम समझ गए कि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन एक पैसिव प्रोसेस है जिसमें हमको कोई भी एनर्जी खर्च नहीं करनी पड़ेगी। पर क्योंकि plasma membrane is made up of lipid bilayer, तो इसमें हम कोई भी हाइड्रोफिलिक चीज पास नहीं कर सकते, क्योंकि जो टेल होती है लिपिड की ये पानी से नफरत करती है, तो पानी वाली कोई चीज भेजोगे तो बीच में अटक जाएगी, ठीक है। इसलिए हम लोगों ने कुछ चैनल्स बना लिए हैं, कुछ रास्ते बना लिए हैं, तो उस रास्ते से आप चीजों को आसानी से पार कर सकते हैं। अगर रास्ते वैसे के वैसे ही हैं, जैसे कि ग्लूकोज को पहुंचाना है आपको यहाँ से यहाँ, तो ग्लूट फोर नाम का चैनल प्रोटीन इस्तेमाल करना पड़ेगा।
ऐसे होते हैं कुछ कैरियर प्रोटीन, तो पकड़ा और फिर ले जाके छोड़ दिया, फिर वापस अपनी जगह पर आ गए, ठीक है। तो दो प्रकार के प्रोटीन से हमने फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन पढ़ा, ठीक है। अब ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। अगर मैं बात कर रही हूँ चैनल प्रोटीन की, तो जो आपकी किडनी ट्यूब्यूल्स होती हैं उसमें भी चैनल प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, समझ में आई बात, उसमें भी चैनल प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये जो चैनल प्रोटीन होते हैं बेसिकली ये चैनल प्रोटीन क्या करते हैं, ये पानी का एब्जॉर्प्शन करते हैं, इसीलिए हम इन्हें एक्वापोरिन्स भी कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लो किसी दिन हम ज़्यादा पानी पिए तो हमको ज़्यादा सुसु आता है, ठीक है, इसमें कोई टेंशन नहीं है भैया, ज़्यादा पानी पियोगे तो ज़्यादा पेशाब आएगा, इसमें कोई बहुत बड़ी वो नहीं है। पर जिस दिन हम कम पानी पीते हैं उस दिन हमको सुसु भी कम आता है। इसका मतलब ये है कि आपकी जो नेफ्रॉन होती है, नेफ्रॉन जो कि किडनी की एक सेल होती है, उसका एक पार्ट होता है डीसीटी। अब मैं ये क्यों बता रही हूँ बेटा, पूरा चैप्टर पढ़ा रखा है, उसको देखो। किडनी के जो नेफ्रॉन होते हैं उसके अलग अलग हिस्से होते हैं, सबसे जो लास्ट वाला हिस्सा होता है उसको कहते हैं DCT. DCT distal convoluted tubule. अब इस डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में बहुत सारे चैनल प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम एक्वापोरिन्स भी कहते हैं, ठीक है। Aquaporins is made up of eight type of proteins, ठीक है। आई बात समझ में? एक्वापोरिन्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? आपके डीसीटी में प्रेजेंट होते हैं, आठ प्रकार के प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं। जब शरीर को ये लगता है कि भैया इसने ज्यादा पानी नहीं पिया है, तो नेफ्रॉन को ये लगता है कि जब इसने ज्यादा पानी नहीं पिया है तो मर जाएगा ना अगर मैं लॉस और करने लगूंगी, तो वो क्या करती है कि उस पर एक हार्मोन, मैं समझाती हूँ देखो कैसे कहानी होती है। सपोज दैट, अच्छा ये ये मैं फटाफट से समझाऊंगी आपको कि ये आपका एक क्या है, ध्यान समझना, आ, ये आपका है बोमन कैप्सूल, ठीक है, ये है आपकी पीसीटी, पीसीटी के बाद ये है आपकी loop of Henle, loop of Henle के बाद ये है आपकी डीसीटी, ठीक है, ध्यान समझते जाना है ना। अब इस डीसीटी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं कुछ एक्वापोरिन्स, ठीक है, ये होते हैं चैनल प्रोटीन्स, डन, ये हो गए चैनल प्रोटीन्स, इसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं। वैसे ये नॉर्मली काम नहीं करते, पर उस दिन अगर आपने कम पानी पिया है तो यहाँ पर एक हार्मोन वर्क करता है जिसे आप कहते हैं एडीएच, ठीक है, एडीएच कहते हैं एंटी डायूरेटिक हार्मोन। ये यहाँ पर आता है और ये इन्हें एक्टिव कर देता है। तो ये क्या करते हैं पता तुम्हें है, ये क्या करते हैं, ये जितना भी पानी यूरिन में होता है उस पानी को खींच खींच कर ये बॉडी को देते जाते हैं, ठीक है, ताकि बॉडी में पानी की कमी बिल्कुल भी ना हो। तो चैनल प्रोटीन का काम जो है वो आपके शरीर में नेफ्रॉन में होता है, जो कि पानी को एब्जॉर्ब करने का काम करता है, ताकि किसी भी तरीके से आपके शरीर में पानी का कमी ना हो बच्चों, ठीक है। आ गई बात इतनी समझ में ना। उसके बाद आपको फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में और क्या बताना है मुझे, facilitated diffusion, okay, facilitated diffusion में क्या क्या फीचर्स हैं, आ जाओ। अब फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के थोड़े से फीचर्स बता देती हूँ। देखो यहाँ पे एक्सप्लेन कर देती हूँ फटाक से फीचर। तो ये समझ गए आप लोग कि चैनल प्रोटीन कहाँ प्रेजेंट होते हैं, आपके नेफ्रॉन में प्रेजेंट होते हैं channel protein. Done. So nephron में चैनल प्रोटीन पाए जाते हैं जो कि वाटर एब्जॉर्प्शन के लिए माने जाते हैं। तो अगर आपको पानी एब्जॉर्प्शन करवाना है ज्यादा तो आपको इन चैनल प्रोटीन को एक्टिव करना पड़ेगा जो कि डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में प्रेजेंट होते हैं and it will work under the influence of ADH hormone. तो जब आपको सूसू ना आए, बोलो मैडम एक तो पानी कम पी रहे हैं, ऊपर से सूसू भी कम आ रही है, तो इसका मतलब यह है कि अगर तुम पानी कम पी रहे हो तो शरीर को पानी की ज्यादा जरूरत होती है, और अगर शरीर को पानी की ज्यादा जरूरत है बच्चों तो it means कि वो आपके यूरिन जो आपका बन रहा है उसी से पानी खींचेगी। तो किसके इन्फ्लुएंस में? एडीएच के इन्फ्लुएंस में। कौन खींचेगा? चैनल। ठीक है, अब आपको एक और चीज समझती, एक्वा, एक्वापोरिन्स की बात समझ, समझाती हूँ। थोड़ी सी चीजें मिटा दूं यहाँ पर। देखो क्या ये प्रोटीन मेरे बच्चे सब समझ गए हैं, अब मैं ये मिटा रही हूँ, ठीक है ना। इसका स्क्रीनशॉट भी हम लोगों ने ले लिया है। डन डन डन, चलो ठीक है। अब सब मिटा रही हूँ मैं, सब मिटा रही हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर मुझे कुछ बनाना है। चलो देखो, चलो सो ओ ओ ओ ओ ओ जो आपके वो रहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया रहता है, क्लोरोप्लास्ट रहता है, ग्राम नेगेटिव मेनली बैक्टीरियाज रहते हैं, इनके ऊपर भी ऐसे ही कुछ प्रोटीन्स पाए जाते हैं जिन्हें हम पोरिन्स कहते हैं। समझ गए आप मेरी बात को? इनके ऊपर भी कुछ ऐसे ही प्रोटीन्स पाए जाते हैं जिन्हें हम पोरिन्स कहते हैं। तो मैडम स्पेसिफिकली हमने माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट पे ही क्यों बात, बात की, समझना मैं क्या बोल रही हूँ। अब आपको अभी यहाँ कहानी क्लियर हो जाएगी, ध्यान से देखना। देखो क्या होता है, मैंने आपको ये कहानी पढ़ाई, समझाई और बताई है कि ये जो माइटोकॉन्ड्रिया और ये जो क्लोरोप्लास्ट थे ना, ये पहले बैक्टीरिया ही थे, बाद में यूकैरियोटिक, अ, अ, सेल ने उसे इंगल्फ कर लिया तो वो पार्ट बन गए। तो ये क्या करते हैं, पोरिन्स, स्पेशल टाइप के चैनल प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम कहते हैं पोरिन्स। क्या प्रेजेंट होते हैं, कहाँ प्रेजेंट होते हैं? बैक्टीरिया में प्रेजेंट होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होते हैं, और कहाँ प्रेजेंट होते हैं? क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, ओके। नाउ अब आपको मैं थोड़ा समझाती हूँ एक्वापोरिन्स के बारे में, थोड़ा सा समझा दूं, पानी के बारे में समझाती हूँ। देखिए क्या है कि मान लीजिए वाटर जो है, वाटर, वाटर सपोज दैट कि ये वाटर के मॉलिक्यूल है, थोड़ा बहुत वाटर तो आप नॉर्मल डिफ्यूजन से पास कर सकते हैं, पर वाटर के लिए भी हमने स्पेशल चैनल्स बना रखे हैं और इन स्पेशल चैनल्स को हम कहते हैं एक्वापोरिन्स। क्या कहते हैं भैया?
एक्वापोरिन्स, ठीक है। तो इवन वाटर भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ऐसे नहीं पार कर सकता। थोड़ा बहुत वाटर आप अंदर भेज सकते हो, पर आप चाहते हो कि अच्छा खासा वाटर साइटोप्लाज्म में पहुंचे, तो उसके लिए भी हमने स्पेसिफिक चैनल बना रखे हैं और इन स्पेसिफिक चैनल्स को हम एक्वापोरिन्स कहते हैं। Aquaporins is made up of 8 type of proteins, ठीक है। अब समझो, अब समझो ये जो अब मैं सब मिटा रही हूं फिर से, एक्वापोरिन्स क्लियर हो गया, पोरिन्स क्लियर हो गया। Porins is nothing, it is a protein present into the membrane of mitochondria, chloroplast and bacteria for the transportation of some specific substances which are hydrophilic in nature. Done, अभी पढ़ेंगे डिटेल। अब आपको एक कहानी सिखाती हूँ। देखिए, देखिए ये जो प्रोटीन्स बने हुए हैं, दीज, दीज जो प्रोटीन, इसको क्या कह सकते हैं, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन कर रहे हैं। तो ये जो चैनल प्रोटीन और कैरियर चैनल प्रोटीन्स और कैरियर प्रोटीन्स होते हैं, they are very very specific, they are very very specific. समझ में आ गई बात? स्पेसिफिक का मतलब ये है कि अगर मैं ये बोल रहा है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ, मुझे सिर्फ और सिर्फ, मैं बहुत कमिटेड हूं, मुझे अगर शीला नाम की लड़की से प्यार है तो मैं शीला से ही प्यार करूंगा, मुझे मीना पसंद नहीं है, ठीक है। तो अगर ये प्रोटीन ग्लूकोज को ट्रांसपोर्ट करता है, अगर ये चैनल प्रोटीन, तो मैं ग्लूकोज ही ट्रांसपोर्ट करूंगा, मुझे कुछ और ट्रांसपोर्ट नहीं करना है, मैं अपने प्यार के लिए बहुत ज्यादा समर्पित हूँ, ठीक है। तो दे आर वेरी स्पेसिफिक, जो इनको काम करना है ये वही करेंगे, कुछ और नहीं करेंगे। ऐसा नहीं होगा चल तू, चल तू मेरे साथ चल, तू भी चल ले, तू भी चल ले, तू भी चल ले, ऐसा नहीं होता कि एक टाइम पे चार छह गर्लफ्रेंड एक साथ चला रहे हो, ऐसा कभी नहीं होता। I am very much committed towards my girlfriend. अगर मुझे यहाँ से ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट करना है तो ये चैनल प्रोटीन ग्लूकोज ही ट्रांसपोर्ट करेगा, कुछ और नहीं कर सकता है। समझ में आ गई बात? नाउ उसके बाद they are very very sensitive, ठीक है। अब इसको मिटा दूं, स्पेसिफिक हो गया। अब they are very very sensitive to, ठीक है, ये बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। तो ठीक है, ये कैसे होते हैं? सेंसिटिव होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं। सेंसिटिव का मतलब ये है कि इनको फर्क पड़ता है, ठीक है, इनको फर्क पड़ेगा, आउटर एनवायरनमेंट में कोई चेंज होगा तो ये बदलेंगे। दूसरी बात ये है कि इस सेंसिटिविटी की चीजें और कैसे कर सकते हैं, देखो मान लो, समझो बात को कि they are very sensitive and very specific. जैसे मान लो सपोज दैट कि यहां पर एक सेकेंड में, एक सेकेंड में मेरे पास यहाँ पर चार क्या आपको चैनल प्रोटीन्स दिख रहे हैं। हाउ मेनी चैनल प्रोटीन किस, कितने दिख रहे हैं आपको? यहाँ पर चार चैनल प्रोटीन्स दिख रहे हैं। दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं? दिख रहे हैं मैडम। अब एक सेकेंड में मैं एक के प्लस को पास करता हूं, चलो एक सेकेंड में तुमने एक के प्लस को पार कर दिया, ठीक है।
अब एक सेकेंड में मैं दो भी कर सकता हूं, बिल्कुल कर लो, तुम्हारा जो मन करे, तुम दो भी कर सकते हो, एक के प्लस और आ गया। एक ही सेकंड में मैं क्या कर सकता हूं, तीन भी कर सकता हूं, कर लो कर लो, तीन भी कर लो। और एक ही सेकंड में मैं चार भी कर सकता हूं, बिल्कुल कर लो कर लो, तुम चार भी कर लो। पर क्या तुम चार से ज्यादा कर सकते हो? तुम क्या चार से ज्यादा कर सकते हो? नहीं कर सकते, क्योंकि तुम्हारे पास चार ही चैनल प्रोटीन प्रेजेंट हैं। तो जितने तुम्हारे पास चैनल प्रोटीन प्रेजेंट होंगे उसी हिसाब से तुम ट्रांसपोर्ट करोगे। It means it is a very sensitive process. समझी गई क्या बोला मैंने कि इट इज वेरी स्पेसिफिक. मुझे ये मांगता तो यही चाहिए, ठीक है, मैं चीर दूंगा, फाड़ दूंगा, मार दूंगा, पर चाहिए मुझे यही, ठीक है, इसके अलावा मुझे कोई और नहीं चाहिए, तू नहीं तो कोई और सही, ये वाला नेचर नहीं चलेगा यहाँ पे, तू ही तू ही तू ही बस तू। और दे आर वेरी सेंसिटिव, मतलब अगर इनके पास चैनल प्रोटीन चार है तो ये चार ही के प्लस पार कर देंगे ना, एग्जाम्पल है ये, ठीक है, अगर इससे ज्यादा होते तो ये ज्यादा कर लेते, ठीक। नाउ इनिबिशन, इनिबिशन के बारे में बात करते हैं। इनिबिशन, ये इनिबिशन के लिए बहुत सेंसिटिव होते हैं। मान लो कि बाहर कोई इनिबिटर रखा हुआ है, मान लो शिप्रा नाम का कोई इनिबिटर रखा हुआ है, ठीक है, कैसे रखूं यार, कौन सा कलर लूं, मान लो शिप्रा नाम का कोई इनिबिटर यहाँ पे रखा हुआ है, डन, इनिबिटर लिख देती हूं मैं यहाँ पे। तो ये इनिबिटर के कांटेक्ट में आते ही अपना शेप ही चेंज कर लेते हैं, ठीक है, तो ये अपनी जो ट्रांसपोर्टेशन की एक्टिविटी है उसे भी इनिबिट कर लेते हैं। इसका मतलब ये है कि जैसे ही मेरे पास डाकू खड़क सिंह आएगा तो अपन बिल में जाके छुप जाएंगे, या अपने आप को हम ऐसा दिखाने लगेंगे कि मैं शिप्रा नहीं हूँ, मैं हूँ मैं हूँ कोई और, ठीक है, मैं कोई चुड़ैल हूँ, ठीक, तो वो डर जाएगा और भाग जाएगा। पर यहाँ पर ऐसा नहीं होता। अगर मान लीजिए कि डाकू खड़क सिंह आ गया तो ये अपना शेप चेंज कर लेते हैं, इनिबिटर बाइंड होते ही अपना शेप चेंज कर लेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस रुक जाएगा। तो ये एसएसआई शो करते हैं, S S I, specificity, sensitivity and inhibitory action. Done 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 done. चलो पढ़ लें, डिटेल पढ़ लें, आ जाओ आ जाओ मेरे लाल, चलो है ना, थक गई हूं, जल्दी से बताती हूँ। देखो क्या है, Diffusion of hydrophilic substances through a fixed membrane transport protein without energy involvement is called as facilitated transportation. अगर आप किसी मॉलिक्यूल हाइड्रोफिलिक, ठीक है, कोई भी ये शब्द नहीं भूलेगा, मे बी नीट में इससे सवाल बन जाए कि बताइए कि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से हम क्या पार करते हैं। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से हम हाइड्रोफिलिक चीजों को पार करते हैं बेटा। क्यों करते हैं? क्योंकि लिपिड का जो पैर है वो पानी से नफरत करता है। पानी पार करोगे ना या कोई भी हाइड्रोफिलिक चीज पार करोगे तो मेम्ब्रेन के बीच में फंस जाएगी, ठीक है। सो, Facilitated diffusion is just like the diffusion. Diffusion में तो हम झाड़ियों के पीछे से कूद जाते थे, पर यहाँ हमको गेट से ही जाना पड़ेगा, क्योंकि तुम झाड़ी के पीछे से जाओगे बीच में से तो तुमको झाड़ी कांटा फंसा देगी और बीच में ही फंसे रहोगे। तो गैस क्या है, वो तो अतरंगी है स्वभाव की, वो बहुत ही मनचली है, तो वो कहीं से भी पास हो सकती हैं, ठीक है, पर आप नहीं पास हो सकते, बाकी कोई और मॉलिक्यूल नहीं पास हो सकता, ठीक है। Diffusion of any substances across the membrane also depend on the solubility of lipid, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ मेम्ब्रेन। आ, डिफ्यूजन अगर आपको किसी चीज का करना है तो डिपेंड करता है कि वो मैं, वो लिपिड पे कितना सॉल्युबल है। देखो मैं आदमी हूं और आदमी को प्यार करता हूं, वैसे ही लिपिड लिपिड को प्यार करता है, तो लिपिड लिपिड वाली चीज को जो है तो पास बुला लेगा। देखो क्या है कि हमेशा किसी भी क्लासरूम में चंडाल बच्चे का चंडाल ही दोस्त होता है और सीधे बच्चे का सीधा दोस्त होता है। तो लिपिड क्या है, एक चंडाल प्राणी है जो तो चंडाल चीजों को अंदर आने देगा, पर सीधी सादी चीजों को बोलेगा चल चल तू गेट से आना, है ना। तो ये लिपिड में ज्यादा सॉल्युबल हो तो तुम अंदर जाओगे, मतलब लिपोफिलिक चीज अंदर आ जाएंगी जो प्यार करती है लिपिड को। Substances soluble in lipid diffuse through the membrane faster, जो मेम्ब्रेन प्यार करेगा वो जल्दी से प्यार आ जाएगा अंदर, ठीक है। Substances that have hydrophilic moiety, जो हाइड्रोफिलिक चीज किसी चीज में जुड़ी है, मान लो ग्लूकोज है, कोई हाइड्रोफिलिक चीज जुड़ी हुई है, कोई भी चीज जिसमें हाइड्रोफिलिक चीज है जो पानी से पानी से प्यार करता है तो वो लिपिड से आसानी से पास नहीं होगा। Find it difficult to pass through the membrane, their movement to be facilitated. अब ऐसी कहानी है कि मान लीजिए कि एक क्लास में, एक क्लास में सौ बच्चे बैठे हुए हैं और सौ के सौ जो है पापी हैं, ठीक है, सौ के सौ दुष्ट आत्मा है, तो क्या करेंगे, एक बच्चा सीधा आ गया तो उसको ऐसे जाके बैठ नहीं सकता क्योंकि वो चंडाल पापी बच्चे उसको बीच में फंसा लेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम टीचर लेके आएंगे, टीचर बोलेगी चलो बेटा चलो फ्रंट बेंच पे बैठ जाना तुम, कोई टेंशन मत लो। तो टीचर ने उसको फैसिलिटेट किया ना, उसको हेल्प की वहां जाने में, तो facilitated diffusion is just a help, ठीक है। तो हमको उसमें उस मॉलिक्यूल जिसको हमको ट्रांसफर करना है उसको फैसिलिटेट करना पड़ेगा, ठीक है। Certain protein which provide the site for such molecule to pass through the membrane, इसके लिए हमें कुछ टीचर्स की, मतलब कुछ प्रोटीन की जरूरत पड़ेगी। Transport rate reaches maximum when all of the protein, हाँ सेंसिटिविटी जहां मैंने बताई थी उसको सैचुरेशन लिखना, ऐसे बताया था ना, एस एस आई, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था, स्पेसिफिसिटी, स्पेसिफिसिटी, सेंसिटिविटी बता दी थी, उसको सैचुरेशन, ठीक है। सैचुरेशन का मतलब एक्सप्लेनेशन वही रहेगा कि अगर आपके पास चार चैनल प्रोटीन है तो चार ही के प्लस पार होंगे, उससे ज्यादा नहीं, क्योंकि आपके पास चैनल प्रोटीन ही खत्म हो गए, ठीक है। और तीसरा होता है इनहिबिशन, ठीक है, इनहिबिशन, डन। तीन प्रॉपर्टी फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन शुरू करता है, शो करता है। Transport reach, transport rate reaches maximum when all of the proteins और ट्रांसपोर्टर बीइंग यूज्ड, ठीक है। देखो दे, मैंने आपको समझाया कि अगर आपके पास मेम्ब्रेन में चार ही चैनल प्रोटीन प्रेजेंट है सपोज दैट कि अगर आपकी मेम्ब्रेन में चार ही चैनल प्रोटीन प्रेजेंट हैं तो चार ही मॉलिक्यूल, चार ही मॉलिक्यूल पास कर पाओगे ना। तो एक टाइम ऐसा आता है कि जब आपके पास चैनल प्रोटीन ही खत्म हो जाते हैं तो it is called as saturation. देखो सीधी बात है कि अगर मेरे को चार रोटी की भूख है तो मैं चार ही खाऊंगी, मेरा सैचुरेशन आ चुका है, इससे ज्यादा मैं नहीं खा सकती। वैसे ही मेम्ब्रेन में जितने कैरियर प्रोटीन्स होंगे, चैनल प्रोटीन्स होंगे, उतना ही ट्रांसपोर्ट कर पाओगे ना। अब मॉलिक्यूल्स तुम्हारे पास ट्रांसपोर्ट करने के लिए इतने सारे हैं, पर अगर तुम्हारे पास चैनल प्रोटीन नहीं है तो कैसे करोगे? ये बात समझनी जरूरी है, ठीक है ना। तो सैचुरेशन हो सकता है ना, तो स्पेसिफिसिटी जो चाहिए वही चाहिए, सैचुरेशन, ठीक है, इनिबिशन, इनिबिशन आने पर वो अपना शेप चेंज करके ट्रांसपोर्टेशन ही रोक देते हैं ना। कुछ प्रोटीन्स होते हैं जिन्हें हम पोरिन्स कहते हैं, जो कि ह्यूज पोर बनाते हैं आउटर मेम्ब्रेन पे। किसके किसके? Porins are the channel proteins. Porins is nothing, it is a channel protein, please remember this, ठीक है। ये कहां कहां पाए जाते हैं? Plastid, mitochondria and bacteria, allowing the molecule to pass. For example, water channels that are made up of eight different type of protein is called as aquaporins. Done, ठीक है ना। उसके बाद फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, हाँ ये कहानी आपको क्लियर हो गई ना, इसमें कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है अभी आपको, ये कहानी क्लियर हो गई ना। अब आपको मैं एक चीज समझाती हूँ। देखो passive transport and passive symport and antiport, देखो क्या होता है, ये ये एनसीईआरटी का एक इमेज है, अभी एक्टिव पढ़ा रही हूँ, ध्यान समझना क्या है ये। देखो अगर सिम्पोर्ट, देखो सिम्पोर्ट क्या है, देखो ये आ, पहले मैं थोड़ा डायग्राम समझा दूं फिर मैं ये समझाती हूँ। देखो क्या है ये, हाँ तो ये कैसे हो रहा है, ये कैरियर प्रोटीन है, इन्होंने पकड़ा, पलटा और छोड़ दिया और वापस अपनी जगह पे आ गया। ये कैरियर प्रोटीन से हो रहा है, ये चैनल प्रोटीन से हो रहा है, आओ और ले जाओ। कैरियर प्रोटीन पकड़, ऐसे पकड़ा होगा फिर नीचे छोड़ा होगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये कहानी आपको क्लियर हो गई है। पैसिव सिम्पोर्ट एंड एंटीपोर्ट, देखो क्या होता है। देखो कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं, ऊपर वाला इज यूनिपोर्ट, ठीक है। कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं, कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं, यूनिपोर्ट क्या होता है, जैसे कैरियर प्रोटीन ने पकड़ा और छोड़ दिया, मतलब सिर्फ ले जाने का। वो कैरियर प्रोटीन्स जो सिर्फ और सिर्फ ले जाने का काम करते हैं उन्हें हम यूनिपोर्ट कहते हैं। मैं उस रास्ते पे जाकर वापस कभी नहीं आऊंगा। तो this is called as uniport transportation. So it is a transport of molecule और substances across the membrane independent of other molecule और अदर सब्सटेंसेस। मुझे नहीं मतलब कि कौन जा रहा है, मुझे नहीं मतलब कि कौन आ रहा है, मैं एक बार जाके वहां छूट जाऊं बस मेरा काम खत्म। तो it is called as uniport transportation. ऐसे बहुत सारे कैरियर प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं कि इधर से पकड़े और उधर छोड़ दिए, इधर से पकड़े और उधर छोड़ दिए, उनको नहीं मतलब है कि दूसरा क्या कर रहा है। दूसरा हम बात करते हैं सिम्पोर्ट, ठीक है। सिम्पोर्ट कैसा होता है, बहुत बढ़िया है। जैसे मान लो कि हम किसी पार्टी में गए, ठीक है, अब पार्टी में गए तो लड़की गई, लड़की जो है, अब, अब मान लो कि बोला कि सिर्फ कपल ही आ सकते हैं यहाँ पर, सिंगल लोग नहीं आ सकता, स्टैग एंट्री नहीं है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की। अब आपको कुछ भी कर लो आप, है, तुमको तुम्हारे साथी के साथ ही जाना पड़ेगा, है ना। तो जब आप किसी कैरियर प्रोटीन की मदद से दो लोग एक साथ जाएं और दो को ही जाना पड़ेगा, अगर सिंगल जाओगे तो पार्टी में एंट्री नहीं मिलेगी। तो this is called as symport, ठीक है। यूनिपोर्ट, तू जाए तू मर जाए मुझे कोई मतलब नहीं, मैं अकेले तो जाके रहूंगा, यूनिपोर्ट, ठीक है। सिम्पोर्ट, मैं तू मेरा साथी, मैं तेरा साथी, और आज करेंगे भयंकर पार्टी, ठीक है। तो जब दो लोग साथ में जाए तो this is called as symport. देखो, it is a transport of two different molecular substances, नहीं, it is a transport of two types of molecule across the membrane in the same direction. तू भी वहीं मैं भी वहीं, तू जहां जहां चलेगा पीछे पीछे मैं भी आऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट होता है एंटीपोर्ट। एंटीपोर्ट क्या है कि it is just like the, इसका एग्जांपल क्या बताऊं मैं यार, सपोज that, ठीक है, सपोज that कि कोई एक लड़का है और कोई एक लड़की है, ठीक है। अब हम वो दोनों बस में खड़े हुए हैं, ठीक। तो जब लड़का, बहुत लड़कों की लाइन पास होती है तो लड़कियां कैसे चलती हैं, ऐसे चलती है ना, ऐसे ऐसे चलती है ना, हट हट के हट हट के। तो लड़का उधर जा रहा है, लड़कियों की लाइन इधर जा रही है, ठीक है। तो this is called as antiport. जब तुम अपोजिट, तुम आज से मैं तेरी शक्ल ही नहीं देखूंगा, तुमने पिक्चरों में देखा होगा कि हीरो उधर चला जाता है, हीरोइन उधर चली जाती है, तो this called as antiport. तो जब किसी कैरियर प्रोटीन से आप ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो, एक उधर जा रहा है एक इधर जा रहा है, तो this is called as antiport. जब सेम डायरेक्शन में जा रहे हो तो सिम्पोर्ट, और सिर्फ सिंगल सिंगल चले जा रहे हो, दो लोगों को मतलब ही नहीं, एक ही जाएगा, ठीक है, तो it is called as uniport. ये एनसीईआरटी में आपके दिया हुआ है, ठीक है। ये कहानी सबको क्लियर हो गई। Now facilitated diffusion is clear, facilitated diffusion is clear. Facilitated diffusion is done by the help, किसकी हेल्प से? It is done by the help of some protein. Which type of protein? Channel protein and carrier protein. Channel protein वो होते हैं जिनमें कोई शेप चेंज नहीं होता, सीधे आओ और जाओ। कैरियर प्रोटीन जात पकड़ते हैं, शेप चेंज करके लौटा देते हैं और फिर वापस अपनी जगह पर चले जाते हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया porins. Porins is a type of channel protein which is present on the plasma membrane of mitochondria and the chloroplast and bacteria. पानी को पास करने के लिए कुछ पोरिन्स होते हैं जिन्हें हम एक्वापोरिन्स कहते हैं, जो कि डीसीटी ऑफ नेफ्रॉन में पाए जाते हैं। पूरी डिटेल से कहानी समझा दी ना तुम्हें। अब मैं तुम्हें पढ़ाती हूँ एक्टिव ट्रांसपोर्ट। देखो, बाप बड़ा या भैया सबसे बड़ा रुपया, ये चीज हमेशा याद रखो भैया जीवन में, है ना। जीवन में पैसा नहीं है तो कुछ नहीं हो सकता है, है ना। पैसा बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी। देखिए अब यहाँ पर फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन ने तो दया कर दी, ले ले तू जा, तू सिमरन तू जा अपनी जिंदगी जी ले। पर कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जो अपने आप काम नहीं कर सकते, उनको उनको भेजने के लिए आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा यूएस में पढ़े, ठीक है, आ, मतलब आपका बच्चा नहीं, अभी तुम्हारा बच्चा होने में देर है, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे माँ बाप तुमको यूएस भेजे तो तुम्हारे माँ बाप को पैसा खर्च करना पड़ेगा। This is called as active transport. अगर मैं चाहती हूँ कि मैं इस ऑफिस में आके पढ़ाऊं तो मुझे अपने गाड़ी का पेट्रोल खर्च करना पड़ेगा, ठीक है। अब भले ही मैं लिफ्ट लेके आ जाऊं, दूसरा गाड़ी का पेट्रोल खर्च करे, पर कर तो रहा ही है ना। तो कुछ भी करो तुमको पैसा खर्च करना ही पड़ेगा। तो तुम्हारे सेल के बाहर और अंदर कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं, कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं, कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिनको अंदर और बाहर करने के लिए पैसा खर्च करना पड़ेगा, ठीक है। चलो देखते हैं अब क्या बोल रही हूं मैं। चलो एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना लूं यहाँ फटाफट से। अरे यही बना, यहीं पे बना लूं, नहीं ये क्लियर नहीं हो रहा है, चलो मैं बनाती हूँ। So this is the plasma membrane. नहीं यहाँ नहीं बनाऊंगी, ये मुझे पसंद नहीं आ रही है, मुझे ब्लैंक स्लाइड चाहिए Means of Transport वाली। ओके दिस इज इट. चलो आ जाओ बच्चों, मैं तुमको समझाती हूँ एक्टिव ट्रांसपोर्ट। बेहतरीन प्रोसेस है, एक नंबर प्रोसेस है, जानदार जबरदस्त जिंदाबाद प्रोसेस है। देखो ध्यान से, प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो बनाना ही है तुम्हें, ठीक है। अब मैं तुम्हें क्या समझाती हूँ, देखो यहाँ पर कुछ बनाऊंगी मैं, अरे यार ध्यान से देखो, इसको मैं क्यों सफेद कर रही हूँ, आई थिंक आधे लोग समझ गए होंगे, ठीक है। इसको क्यों सफेद कर रही हूँ, आधे लोग समझ गए होंगे, है ना। बचपन में मैं बहुत पुताई करने का काम करती थी, कहो तो तुम्हारे घर में भी कर डालूं। चलो ठीक है, अब समझो एक्टिव ट्रांसपोर्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। हम किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं बच्चों, एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो बहुत ही मोटा लिख दिया क्या, चलो कोई बात नहीं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखो भैया ये कहानी कैसी है, ये कहानी ऐसी है कि अगर तुम्हें किसी मॉलिक्यूल को यहां से यहां भेजना है, तुम चाहते हो कि यहां से यहां ये चला जाए, तो तुम्हें कुछ पैसा खर्च करना माँगता, ठीक है। जो तुम पैसा नहीं खर्च करेगा तो मॉलिक्यूल नहीं जाएगा, और मॉलिक्यूल नहीं जाएगा तो फिर नहीं जाए, तुम्हारी ऐसी की तैसी हो गई फिर। चलो, so this is the cell. आप समझना, एक एग्जाम्पल तुम्हें बहुत बेहतरीन तरीके का समझाती हूँ, क्या समझाऊं बताऊं। देखो हमेशा हमेशा please always remember this, this is the cytoplasm, this is the cytoplasm of the cell, ठीक है। ये क्या है आपका साइटोप्लाज्म है सेल का, and this is the external environment, ठीक है। देखो क्या है कि अभी तुमको ये कहानी समझे पाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, क्योंकि हमने अभी नर्वस कोऑर्डिनेशन वाला चैप्टर किया नहीं है ना, तो इसलिए थोड़ा सा तुमको प्रॉब्लम होगा, पर टेंशन नहीं लो, तुम टेंशन क्यों लेते हो? अगर तुमने ये सोच लिया कि मुझे कभी समझ में ही नहीं आएगा, मैं बार बार ये चीज बोलती हूँ कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट मुझे कभी समझ में नहीं आएगा, तो मैं चाहे चौथे फ्लोर से भी कूद जाऊं मुझे कभी समझ में नहीं आएगा। ये बात समझ में आ गई बात? अगर आपको ये लगता है कि चौथे फ्लोर से कूद जाने के बाद समझ में आ जाएगा, तो बेटा जब जीवन ही खत्म हो जाएगा तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट समझ के क्या कर लोगे, ठीक है। तो active transport is a very easy busy thing. You है, यू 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 कीड़े मकोड़े हैं छोटे छोटे यार, अपना भी समझते हैं। आज देखो क्या है एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो होता है, it is not like the diffusion बच्चों, it is not like the diffusion. Diffusion में तुम्हें फैसिलिटेटेड में भी नहीं खर्च करनी थी, ना तो तुम्हें नॉर्मल डिफ्यूजन में पैसे खर्च करने थे, यहाँ पे तुम्हें पैसे खर्च करने पड़ेंगे, ठीक है। देखो हमेशा एक चीज, एक कंसेप्ट याद रखो कि सेल में ना हमेशा K प्लस का कॉन्सेंट्रेशन बहुत बेहतरीन होता है, एक नंबर कॉन्सेंट्रेशन अंदर की ओर, और बाहर Na प्लस का कॉन्सेंट्रेशन बहुत बेहतरीन होता है। कंसेप्ट समझ में आया कि सेल के अंदर N K प्लस का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा होता है और सेल के बाहर Na प्लस का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। अब एक्टिव ट्रांसपोर्ट में क्या होता है ना, हमेशा हमें ऑपोजिट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट जाना है, ऑपोजिट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। देखो क्या हुआ, हम लोग, हम लोगों के Magnet Brains में मान लीजिए बाढ़ आ गई, ठीक है, हवाला, हालांकि ऐसा ना हो भगवान, मान लीजिए बाढ़ आ गई, अपन लोग सब लोग बहे जा रहे हैं, तो सोच रहे हैं हम लोग कि चलो पानी बह ही रहा है, बाढ़ आ ही गई है, चलो बहते बहते घर तक तो पहुंच ही जाएंगे। पर हुआ ये, ये क्या हो रहा है, डिफ्यूजन हो रहा है, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट से बहे जा रहे, बहे जा रहे, बहे जा रहे, पर अचानक से क्या हुआ, बाढ़ में एक मगरमच्छ आ गया सामने, समझ रहे हो बात को, बीच में क्या आ गया, मगरमच्छ आ गया। अब तुम क्या करोगे, तुम क्या करोगे बोलो, क्या उस मगरमच्छ के मुंह में जाके अपना पैर डाल दोगे? नहीं करोगे, तुम ऑपोजिट तैरोगे। तुम क्या करोगे, ऑपोजिट तैरोगे, भगवान इस मगरमच्छ से आज बचा ले, कल की कल देखेंगे। तो तुम जब तैर रहे हो तो तुमको अपनी एनर्जी खर्च करनी पड़ रही है कि नहीं कर रहे, नहीं पड़ रही है? तो तुम कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के अपोजिट भागे जा रहे हो, जहां नदी का बहाव है वहां नहीं भाग रहे हो, तो तुम अपोजिट भागे जा रहे हो, भागे जा रहे हो। बाद में वो बात अलग है कि तुमको पैर से पकड़ लिया मगरमच्छ ने, पर बात अलग है, पर तुम भागते अपोजिट रहते, तो तुमने अपने शरीर की एनर्जी खर्च की कि नहीं? इतनी बात सबको क्लियर हो गई कि नहीं हो? ओके, नाउ अब यहाँ पे समझना, ये जो मैंने बैरल शेप के बनाए हैं इनको क्या कहते हैं अपन, पंप। क्या कहते हैं, pump. These pump are also, these pumps are also made up of protein बच्चों, ठीक है। ये भी किससे बने होते हैं, प्रोटीन से। वहां पर हम लोग प्रोटीन की बात कर रहे थे जिनका नाम था चैनल और कैरियर प्रोटीन। यहाँ पे जो पंप प्रेजेंट होते हैं which is called, which is also made up of protein. अब आपको मैंने भी क्या सिखाया कि बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में हमेशा सेल के बाहर Na प्लस का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा और अंदर कम होता है, ठीक है, अंदर K प्लस का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होता है। अब ऐसा क्यों होता है? यहां से आपको आयंस को मूव करना है, ठीक है, यहां से आपको आयंस को बेसिकली मूव करना है, ठीक है। पर आप कैसे मूव करेंगे वो ध्यान समझिए। हमेशा हमेशा हम क्या करते हैं, हम तीन Na प्लस को यहाँ लेके जाते हैं बाहर की ओर और हमेशा दो के प्लस को अंदर लेके आ जाते हैं। इस प्रकार से ये क्या प्रेजेंट हो जाता है, this is called as proton gradient. ये क्या कह रहे हैं आप, प्रोटॉन ग्रेडियंट, ठीक है। ये क्या है बच्चों, प्रोटॉन ग्रेडियंट। और इसके लिए you need to spend energy, और आपको क्या करनी पड़ेगी, एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी। डन, समझ में आ गई बात? क्या समझा है मैंने कि जिस प्रकार से पैसिव ट्रांसपोर्टेशन में आपके पास फैसिलिटेटेड जो डिफ्यूजन था उसमें आपने ये देखा था कि आपको कोई पैसा नहीं खर्च करना पड़ रहा था, अपने आप चीजें जा रही थी। पर फैसिलिटेटेड में आपने देखा कि आपको दो प्रोटीन की जरूरत पड़ी जिन्हें आप कहते हैं चैनल या कैरियर प्रोटीन। यहाँ पर पंप प्रोटीन की जरूरत पड़ेगी जो कि प्रोटीन से ही बने हुए हैं, इनके थ्रू आप मूव करेंगे आयंस को। एक होता है प्रोटॉन ग्रेडियंट या प्रोटॉन पंप, जो कि जनरली हम नर्व्स में पढ़ेंगे इसके बारे में, शायद मैंने मसल में पढ़ाया होगा, I don't know, मुझे याद नहीं है अभी, पर मैं आपको नर्व्स में पढ़ाऊंगी। हमेशा ये याद रखिए कि सेल के अंदर के प्लस का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होता है और एन ए प्लस का बाहर। अब कैसे ये मेंटेन करते हैं, हम हमेशा के दो के प्लस को हमेशा बाहर से अंदर की ओर लेके आते हैं, इसलिए साइटोप्लाज्म में के प्लस ज्यादा होता है, और तीन एन ए प्लस को अंदर से बाहर लेके जाते हैं, इसलिए हमेशा एन ए प्लस का कॉन्सेंट्रेशन बाहर ज्यादा होता है। पर इसके लिए you need to spend the energy, आपको एक एटीपी खर्च करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आप धक्का मार रहे हो, प्रेशराइज, चल निकल बाहर, चल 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 बाहर निकल, तेरा काम खत्म। तो this is called as active transport. अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं तो सेम, ये भी क्या है, स्पेसिफिक, ये भी क्या है भैया, स्पेसिफिक, ठीक है। ये भी क्या है, स्पेसिफिक, कि ये कौन सा पंप है, सोडियम पोटेशियम पंप। तो ये they are specifically designed for sodium and potassium. They are, uh, they are क्या कहते हैं, सैचुरेशन, ठीक है। इनका भी क्या आ जाता है एक टाइम पे सैचुरेशन हो जाता है कि इसके बाद ये ट्रांसपोर्टेशन नहीं कर पाते because they don't have vacant pump for the transportation. Now they also shows the inhibition. ये क्या शो करते हैं, इनहिबिशन भी शो करते हैं। अगर कोई इनहिबिशन आ, इनहिबिटर आ गया बाहर तो ये उससे बाइंड करके अपना स्ट्रक्चर चेंज कर लेते हैं और फिर इनहिबिशन को और ट्रांसपोर्टेशन को, आयंस के ट्रांसपोर्टेशन को रोक भी सकते हैं। तो सेम एज, uh, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। आगे बढ़ें, ये कहानी सबको क्लियर हो गई है। चलो देखो एक्टिव ट्रांसपोर्ट पे आ जाती हूँ फटाफट से मैं, ये कहानी क्लियर हो गई। Active transport, it is very sensitive to the temperature and inhibitor. Sensitivity है इसमें, किसके लिए सेंसिटिविटी, टेम्परेचर। अगर बहुत ज्यादा टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ये, अच्छा इनके अंदर ये प्रॉपर्टी होती है कि ये अपने आप को बंद भी कर सकते हैं। अगर ये मैक्सिमम ट्रांसपोर्टेशन कर चुके हैं ना तो अपने आप को बंद कर लेते हैं, अब मुझे करना ही नहीं है। टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता, हो जाता है तो भी ये बंद कर लेते हैं और ट्रांसपोर्टेशन नहीं करते। हमेशा देख, आपको क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर ये मॉलिक्यूल बहुत ज्यादा है, यहाँ पर कम है, तो आप भेज रहे हो अगर प्रोटॉन पंप से या पंप से तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है। Transport of material across the membrane with the help of mobile carrier proteins, ठीक है, वो क्या होते हैं, मोबाइल कैरियर प्रोटीन्स होते हैं, या इनको आप पंप भी कहते हैं, एंड एटीपी, एटीपी की सहायता की वजह से। Active transport uses energy to transport.
एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ये this is not the diagram of active transport, okay, this is not the diagram of active transport, ठीक है, क्योंकि यहाँ ज्यादा मॉलिक्यूल दिख रहे हैं आपको और ये कम मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्ट हो रहा है। So this is the diffusion, which which type of diffusion is this? ये कौन सा डिफ्यूजन है? फैसिलिटेटेड। फैसिलिटेटेड क्या यूज कर रहे हो आप इसमें? कैरियर प्रोटीन्स, ठीक है, तो ये फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन है, ठीक है। Active transport uses energy to transport and pump molecule against the concentration gradient. हमें एक्टिव ट्रांसपोर्ट में पंप मॉलिक्यूल का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि हम चीजों को हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर भेज सकें। Active transport is carried out by the special membrane proteins which is also called as pump protein. Hence different protein in the membrane play an important major role in both active and passive transport. तो जो मेम्ब्रेन में प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, चाहे वो पंप प्रोटीन हो, कैरियर प्रोटीन हो, चैनल प्रोटीन हो, उनका ट्रांसपोर्टेशन में एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है, ठीक है। इन प्रोटीन्स को हम पंप्स कहते हैं। Pumps are protein that uses energy to carry substrate across the membrane, ठीक है। इन पंप्स का इस्तेमाल होता है कि तो पकड़ लो और भेज दो, पर पकड़ने के लिए तुम्हें इस एनर्जी स्पेंड करनी पड़ेगी। These pump can transport substances from low to high. देखो एक चीज और बता देती हूं मैं आपको, पैसिव ट्रांसपोर्ट में आप क्या करते हो और एक्टिव में आप क्या करते हो, ठीक है, ध्यान से समझना, ठीक है, ध्यान से समझेंगे मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, ठीक। जब आप हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन, अगर आप हायर टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर मॉलिक्यूल्स को भेज रहे हैं तो इसे, इस मूवमेंट को आप कहते हो डाउन हिल। क्या कहते हो इस मूवमेंट को आप? Down hill, higher to lower, ठीक है। अगर आप हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की ओर चीजों को भेज रहे हो तो इसे कहते हो डाउन हिल। पर अगर आप, अगर आप उल्टा भेज रहे हो, मतलब अरे यार इसको ऐसा बनाना था अपने को, इसको ऐसा बनाना था अपने को, देखो यहाँ पर बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन है, बहुत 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 बहुत, यहाँ पर कम है, ठीक है। अगर आप लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई कॉन्सेंट्रेशन की ओर भेज रहे हो, ठीक है, तो इसे आप क्या कहते हो? अप हिल। दोनों में अंतर समझ में आया? अगर आप along with the concentration gradient भेज रहे हो तो it is it is called as down hill, ठीक है, हायर कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की ओर। पर अगर आप लो से हाई की ओर भेज रहे हो तो it is called as up hill, ठीक है। So these pumps can transport substances from low concentration to high. This is called as uphill transport. Transport rate reaches maximum when all protein transporter are being used or saturated. आपके पास जितने पंप प्रोटीन है जब वो यूज हो जाएंगे तो अपने आप सैचुरेट हो जाएंगे, क्योंकि आपके पास कोई बचा ही नहीं है, ठीक है।
Now like enzyme, carrier proteins are very specific what it carries across the membrane, ठीक है। ये जो प्रोटीन्स, जो पंप प्रोटीन्स पाए जा रहे हैं, इनको आप कैरियर प्रोटीन्स भी कह रहे हो, दे आर वेरी स्पेसिफिक। मुझे ये चाहिए तो मैं यही ट्रांसपोर्ट करूंगा। जैसे sodium potassium pump sodium potassium ही पार करता है, ग्लूकोज नहीं ट्रांसपोर्ट करने लगता, ठीक है। These proteins are very sensitive to inhibitor, react with the protein side chain, और जैसे ही प्रोटीन साइड चेन से इनहिबिटर रिएक्ट करेंगे ये अपना काम करना स्टॉप कर देंगे। नाउ एनसीईआरटी पढ़ लें थोड़ा सा, खत्म, एक्टिव ट्रांसपोर्ट इज खत्म, ठीक है। डिफ्यूजन एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं एक एक लाइन जो मैंने तुम्हें पढ़ाई है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है एनसीईआरटी नहीं पढ़ाई हमें, एनसीईआरटी नहीं पढ़ाई, लो एनसीईआरटी पढ़ लो जरा। Movement by diffusion is passive and may be from one part of the cell to other, other और from the cell to cell. हो सकता है एक सेल से दूसरे सेल, हो सकता है सेल टू सेल भी आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हो ओवर अ Short Distance, ठीक है। Say from the cellular spaces of the leaf to the outside, ठीक है। तो ये Short Distance ट्रांसपोर्ट है। No energy expenditure takes place, कोई एनर्जी नहीं लगेगी। In diffusion molecules move in a random fashion, अपने आप कहीं भी चले जाते हैं। Net result being substances moving from the region of higher concentration to the lower concentration, ठीक, higher to lower. Diffusion is a slow process and not dependent on a living system, ठीक है। किसी में भी डिफ्यूजन हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि हमेशा सेल के अंदर ही हो। Diffusion is obvious in gases and liquid, होगा गैस में ज्यादा, फिर लिक्विड में, उसके बाद, उसके बाद फिर कहाँ होगा वो देखिए। But diffusion in the solid is more likely rather the solids, ठीक है। Diffusion is very important to the plant since it only means of gases movement within the plant body. हम सिर्फ डिफ्यूजन इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जो गैसेस का मूवमेंट होता है प्लांट में वो डिफ्यूजन से ही होता है। Diffusion rate are affected by the gradient of concentration, ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट पे डिपेंड करता है। अगर आप ग्रेडियंट बढ़ाते जाएंगे तो डिफ्यूजन बढ़ता जाएगा। The permeability of membrane separating them, temperature and pressure, ठीक है, ये भी पढ़ा दिया मैंने आपको। Facilitated diffusion, as pointed out earlier, a gradient must be present for the diffusion to occur. Gradient होना चाहिए, high to low concentration. The diffusion rate depends on the size of substances, ठीक है, okay. Smaller substances diffuse faster, ये समझ गया भाई, जो ज्यादा छोटा होगा ज्यादा तेज दौड़ सकता है ना। Diffusion of any substance across the membrane also depend on its solubility in the lipid. अगर तुम लिपिड में सॉल्युबल हो तो तुम जल्दी जो है डिफ्यूज हो जाओगे। The major constitution in the membrane, जो कि मेम्ब्रेन का सबसे ज्यादा मेजर कॉन्स्टिट्यूशन होता है। Substances soluble in lipid diffuse through the membrane faster, जो लिपिड में ज्यादा जल्दी डिसॉल्व हो जाता है वो जल्दी डिफ्यूज हो जाता है। Substance that have hydrophilic moiety find it difficult to the pass through the membrane, their movement has to be facilitated. जो पानी को प्यार करता है, लिपिड को नहीं करता, उनके ट्रांसपोर्टेशन में दिक्कत होगी, इसलिए उनको हेल्प करनी पड़ेगी। Membrane protein provide the site which such molecule cross the membrane. Membrane में बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं जो इनके ट्रांसपोर्टेशन को हेल्प करते हैं। They do not set up concentration gradient. A concentration gradient must already be present for the molecule to diffuse, even facilitated by the proteins. This process is called as facilitated diffusion. ऐसा नहीं है कि हम किसी को हेल्प करने के लिए भेज दिए तो प्रोसेस चेंज हो जाएगा, वही होगा, high concentration to low concentration. In the facilitated diffusion, special protein helps to move the substance across the membrane. कुछ स्पेशल प्रोटीन हेल्प करते हैं without the expenditure of energy. Facilitated diffusion cannot cause the net transport of molecule from low to high concentration, would require input of energy. इसमें आप लो से हाई की ओर नहीं ट्रांसपोर्ट करते, हाई से लो की ओर करते हैं। Transport rate reaches at the maximum when all protein transported are being saturated. कब हम मानेंगे कि मैक्सिमम ट्रांसपोर्टेशन हो गया? जब पूरे मेम्ब्रेन पे पाए जाने वाले प्रोटीन ट्रांसपोर्ट कर चुके होंगे या बिजी हो रहे होंगे, तो सैचुरेशन आ गया, अब कोई प्रोटीन ही नहीं बचा आपके पास, कैरियर प्रोटीन का चैनल प्रोटीन, तो कैसे ट्रांसपोर्ट करोगे? फैसिलिटेटेड, हाँ, तो ये देख लो भैया कैसे कर रहे हो आप, कर क्या रहे हो कि यहाँ पे ज्यादा मॉलिक्यूल है, कैरियर प्रोटीन आया, इसने दिया और वापस पलट गया दूसरा लेने के लिए, ठीक है, ये, ये आपका उसका है। Diffusion is very specific, it allows the cell to select the substance for uptake, ठीक है। It is sensitive to inhibitor, ये मैंने आपको बताया कि ये क्या होते हैं, सेंसिटिव होते हैं इनहिबिटर के लिए, ठीक है। The proteins from the channel in the channel membrane for molecule to pass through. Some channels are always open, other cannot, and the and other can be controlled. हो सकता है कुछ ओपन रहे और कुछ कंट्रोल भी हो सकते हैं। Some are large, allow the variety of molecule to the cross, ठीक है। The porins are protein that form a large pores on the outer membrane of plastid, mitochondria and some bacteria, ठीक है, ये भी एक टाइप के प्रोटीन ही है। Allowing the molecule, uh, up to the size of small protein to the pass through. Even in porin से हम छोटे मॉलिक्यूल से प्रोटीन तक पास कर सकते हैं, ठीक है, जो कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के मेम्ब्रेन पे, क्लोरोप्लास्ट की मेम्ब्रेन पे, और कहाँ पर, और कहाँ पर, और कहाँ पर, बैक्टीरिया के मेम्ब्रेन पे, ठीक है। 11.1 बता दिया मैंने आपको, जो डायग्राम दिखाया, shows an extra cellular molecule bind to the transport protein, उस देन इट रोटेट, इसने पकड़ा, रोटेट हुआ, छोड़ दिया और फिर वापस अपनी जगह पर आ गया, and releases the molecule inside the cell. Example, water channel made up of 8 different type of aquaporins, ठीक है, डन, ओके। अब ये देखो एनसीईआरटी में क्या दिया हुआ है, passive symport and antiports. Some carrier और transport protein allow the diffusion only if two types of molecule move together, ठीक है, दो एक साथ मूव कर रहे हैं, it is called as symport. Both molecule cross the membrane in the same direction, symport एक ही डायरेक्शन में जाएँगे, ठीक है, अगर एक डायरेक्शन में नहीं जा रहे हैं तो एंटीपोर्ट, एक डायरेक्शन में जा रहे हैं तो सिम्पोर्ट, और अगर सिंगल सिंगल जा रहे हैं किसी से कोई मतलब नहीं, तो इसे आप कहते हैं uniport. Uniport, antiport and symport, ठीक है, डन, ये भी क्लियर हो गया आपको। नाउ लास्ट अपन एनसीईआरटी से देख लेते हैं active transport. Active transport uses energy to transport and pump molecule against the concentration gradient, ठीक है।
आपको लो से हाई की ओर भेजना है, कैसा भेजना है आपको? अप हिल मूवमेंट, ठीक है। Active transport is carried out by the specific membrane protein, hence different proteins in the membrane play important role in both active and passive transport. ये जो मेम्ब्रेन प्रोटीन रहते हैं वो पैसिव ट्रांसपोर्ट भी कराते हैं और एक्टिव ट्रांसपोर्ट भी कराते हैं। पंप्स आर प्रोटीन, ठीक है, चैनल और कैरियर थे फैसिलिटेटेड में, पंप्स इसमें, that use the energy to carry carry the substances across the cell membrane. ये पकड़ते हैं, एनर्जी यूज करते हैं और बाहर मतलब अंदर की ओर या बाहर की ओर भेज देते हैं। These pumps can transport substances from low concentration to the high concentration, इसको आप अप हिल ट्रांसपोर्ट कहते हैं। Transport rate reaches maximum, same वही कहानी, सैचुरेशन इनका भी होता है, जब सब पंप प्रोटीन यूज हो जाएंगे तो कैसे ट्रांसपोर्ट करोगे, ठीक है। Pump transport rate reaches maximum when all protein transporters are being used and saturated like enzymes, ठीक है। सा बेटा एंजाइम ही खत्म हो गया तो तुम सबस्ट्रेट बढ़ाते रहो, कभी प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा क्या, ठीक है, वैसे ही इनकी भी कहानी है। It is very specific what it carries across the membrane, यही लिखा था मैंने, ये भी बहुत स्पेसिफिक है कि इनको ट्रांसपोर्ट क्या करना है। अगर सोडियम पोटेशियम ट्रांसपोर्ट करना है तो वही करेंगे। These proteins are sensitive to inhibitor react with the protein side chain, ये भी बहुत सेंसिटिव होते हैं कि ये क्या ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो बच्चों this is all about the transportation across the membrane, ठीक है, और it is called as short distance transport. क्या क्या पढ़ा हम लोगों ने? सिंपल डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन और एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। तो मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि ये कहानी जो इतने देर से मैं आपको सुना, सुना रही हूँ वो आपके दिमाग में अच्छे से घुस गई होगी। अगर कुछ ना समझ में आए please let me know, I am here for you people only, ठीक है। So see you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए और पढ़ते जरूर रहिए। कोरोना के टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, पॉजिटिव आते जा रहे हैं, तो घर पर सेफ रहिए और पढ़ाई करते जाइए। ऐसा ना हो कि एग्जाम के लास्ट टाइम पर आप, आपको कुछ गड़बड़ हो जाए और एग्जाम देने में डिफिकल्टी हो। सो, मैं अपना सुरक्षा का ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं हर लेक्चर के लास्ट में इसलिए नहीं कहती कि मुझे बड़ा मज़ा आता है, मुझे कोई मज़ा नहीं आता, चार लाइन और बोलनी पड़ती है, पर ये बोलती हूँ ताकि दिमाग पे स्ट्राइक करे। पढ़ना बहुत ज़रूरी है और पढ़ेंगे तब जब स्वस्थ रहेंगे। See you in the next class with a new lecture. तब तक के लिए बाय बाय।